तो हेलो एवरीवन, आज मैं एक और नया मानवा लेकर आ गया हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ओके तो कहानी को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो। कहानी की स्टार्टिंग एक नरेशन से होती है, जहाँ हमें हमारा मेन लीड बता रहा था। एक बड़ा सा बैटलशिप अचानक से आसमान में आ गया और उसके आते ही एपोकलिप्स स्टार्ट हो गया। नाइन्टी परसेंट लोग या तो इन्फेक्टेड हो गए या फिर मारे गए और सिर्फ़ दस परसेंट लोग ही अभी तक बचे हुए हैं। मगर पता नहीं आगे और कितने लोग मारे जाएँगे। सभी लोग ज़ॉम्बीज बन गए हैं और वो लोगों को इन्फेक्ट किए जा रहे हैं। मगर हमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ़ ज़ॉम्बीज को मारकर उसके अंदर का क्रिस्टल को इकट्ठा करना है और इसी पर हमें ध्यान देना है। फिर हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम जोंग मिंग है और मैं उसे मिंग बुलाऊँगा, वो ज़ॉम्बीज को मारते हुए एक लड़की को बचा लेता है। अब हमें पता चलता है मिंग के पास बहुत ही बेहतरीन सर्वाइवल टेक्निक्स और कॉम्बैट टेक्निक्स का एक्सपीरियंस है, जिस कारण वो अभी तक इस ज़ॉम्बीज के दुनिया में सर्वाइव कर पाया है। फिर वो बताता है क्योंकि मैंने जो भी उन दस सालों में एक्सपीरियंस किया है, मैं उन्हें भूल नहीं सकता। अब हमें एक सीन दिखाया जाता है जहाँ बहुत सारे कौवे मीट को खाए जा रहे थे और जिसका मीट वो खा रहे थे वो इंसान ने गाना गा रहा था।
कागारे कागारे मोरी।
वहाँ पर बहुत ही तेज़ी से बारिश हो रही थी, जहाँ मिंग उन ज़ॉम्बीज का सामना करते हुए सोचता है, मैंने कभी भी नहीं सोचा था, मेरे खुद के teammates ही मुझे धोखा दे देंगे। मैं अभी ज़ॉम्बी वर्ल्ड में रहने के लायक नहीं हूँ। मैंने पहले भी ज़ॉम्बी वर्ल्ड के बारे में सोचा था, मगर आज मैं इसमें सर्वाइव तक नहीं कर पाया और अब मैं मरने वाला हूँ। और अब वो हमें बताता है आखिर वो इस दुनिया में कैसे आया। दस साल पहले कुछ ऐसा हुआ जिसके कारण नब्बे परसेंट आबादी ज़ॉम्बीज में बदल गई, जो किसी मॉन्स्टर से कम नहीं थे। अनगिनत व्हील सामने आने लगे, जो एक रोशनी की तरह दिख रहे थे, और इंसानों ने ज़ॉम्बीज को मारकर उनके अंदर से क्रिस्टल लेना स्टार्ट कर दिया और उन क्रिस्टल्स की हेल्प से वो लोग उन पोर्टल व्हील से बहुत से अद्भुत चीज़ें लेने लगे। उसमें से हम वेपन्स, मेडिसिन और सुपर पावर भी ले सकते हैं, जिस वजह से इंसान अब व्हील्स को पाने के लिए लड़ने लगे। इसी कारण ये पूरी दुनिया एक मैराथन बन गई है, जहां हर कोई एक दूसरे की जान के लिए तैयार था। अब हमें ज़िंदा रहने के लिए कुछ नियम के पालन करने पड़े थे। इसी कारण मैं इस दुनिया में रहने के लायक नहीं हूँ। मैं अपने सिद्धांत को भूल गया था। दस साल कुत्तों की तरह मेहनत करने के बाद आखिरकार मुझे टीम में जगह मिल गई। फिर मुझे लगने लगा अब मेरा फ्यूचर ब्राइट होने वाला है। मुझे लगा अगर मैं और मेहनत करूँगा तो मैं अच्छे से रह पाऊँगा इस दुनिया में। लेकिन मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था कि मैं लास्ट टाइम में ऐसे कुत्ते की तरह मरूँगा, सिर्फ़ इस कारण क्योंकि मेरे teammates ने मुझे धोखा दे दिया। क्या मेरी किस्मत में यही लिखा हुआ था? और यही सब सोचते सोचते उसकी आँखें बंद होने लगती है, मगर अगले ही पल उसकी आँखें अचानक से खुल जाती है। वो अपने आप को बेड पर पाता है जहाँ एक लड़की होती है, जिसे देखते हुए वो कहता है, बैशी ये यहाँ क्या कर रही है? ये तो बहुत पहले मर गई थी और ये तो मेरा ही घर है। मैं यहाँ पर दस साल पहले रहा करता था जब ज़ॉम्बीज इस दुनिया में नहीं आए थे। फिर वो सोचता है कहीं मेरा वापस से जन्म तो नहीं हुआ। तभी वो डेट और ईयर देखता है, जिससे उसे पता चलता है वो एपोकलिप्स आने से पहले वाले टाइम में आ चुका है। फिर वो मनी मन सोचता है, एक मिनट, मेरा reborn हुआ है, यानी मेरा पुनर्जन्म हुआ है। इसका मतलब अपने आप को एक चांस मिलना, जिस वजह से हम अपने आने वाले समय को चेंज कर पाते हैं। मैंने एपोकलिप्स के टाइम पर बहुत ही मेहनत किया था, फिर भी मैं मारा गया और अब मुझे जीना होगा क्योंकि मुझे दूसरा चांस मिला है। फिर वह उठकर वहाँ से जाने लगता है। तभी बैशी उससे पूछती है, तुम कहाँ जा रहे हो? ये सुनकर मिंग एक कार्ड को देखते हुए सोचता है, ये पैसे मेरे पेरेंट्स मेरे लिए छोड़ के गए थे, मगर मैंने इसे बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया था। अब मुझे इसे जल्द से जल्द यूज़ करना होगा, नहीं तो ये पैसे वेस्ट चले जाएँगे। तभी बैशी चिल्लाते हुए कहती है, ओए मिंग, मैं तुम्हारे से एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ और तुम कहाँ जा रहे हो? तब मिंग कहता है, मुझे पता है तुम और जुन पहले से ही साथ में हो, अभी तुम मेरे साथ इसलिए हो क्योंकि तुम्हें मेरे ऊपर तरस आता है। ये सुनकर वो शॉक्ड होते हुए पूछती है, ये तुम क्या बोल रहे हो? फिर मिंग अपने मन में सोचता है, जब पास्ट में ज़ॉम्बीज़ इस दुनिया पर आए थे तब मैंने अपनी पूरी लाइफ लगा दी थी इस लड़की को बचाने के लिए, मगर इसने मुझे छोड़कर उस जुन को चूज किया। तब वो उससे कहती है, ये तुम कैसा झूठा इल्जाम लगा रहे हो मेरे ऊपर, तुम साफ साफ क्यों नहीं बोलते? तुम उससे जेलस हो क्योंकि वो तुम्हारे से ज्यादा हैंडसम और स्ट्रॉन्ग है और तुम एक नंबर के जोकर हो, जोकर। ये सुनकर मिंग सीरियस होते हुए कहता है, बैशी मैं अपने पास्ट रिलेशन को देखते हुए मैं तुम्हें एक लास्ट वार्निंग देता हूँ, तुम उस जुन से सावधान रहना, वो एक ऐसा लड़का नहीं है जिसे तुम अपने पार्टनर के रूप में चुन सकती हो। फिर वो याद करता है कैसे उस जुन ने बैशी को सिर्फ तीन can food के लिए बेच दिया था। फिर वो बोलता है, मगर क्या फायदा मेरे बोलने का जब ये मेरे ऊपर भरोसा ही नहीं करेगी। अब मुझे अपना और समय इसके ऊपर बर्बाद नहीं करना चाहिए, मेरे और भी बहुत से काम बाकी है। तब बैशी चिल्लाते हुए कहती है, मैंने सबसे पहले तुम्हें डंप किया है, ना कि तुमने मुझे किया है, याद रखना। इधर मिंग सोच रहा था आने वाले एपोकलिप्स के लिए वाटर, फूड, दवाई और वेपन्स का इंतजाम करना पड़ेगा। फिर वो टैक्सी ड्राइवर को पैसे देते हुए जल्द से जल्द पास वाले हॉस्पिटल चलने के लिए कहता है। उसके बाद वो कहता है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है मेडिसिन।
फिर वो हॉस्पिटल जाकर मेडिसिन को बैग में भरने लगता है।
तभी वहाँ पर नर्स आती है जो उससे पूछती है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? फिर वो उसका पीछा करते हुए पूछने लगती है, क्या तुम यहाँ पर मेडिसिन चुराने आए थे? फिर वो कहता है, मैंने टेबल के ऊपर पैसे रख दिए हैं। फिर वो सोचता है, ये मेडिसिन काफी काम की चीज है, एपोकलिप्स के टाइम में ये बहुत ही कम मिलती है और जिसे मिलती है उसके लिए ये खजाने से कम नहीं है। उसके बाद वो अच्छे शूज नाइफ लेने पहुंचता है। फिर वो नाइफ लेते हुए जाते हुए सोचता है, चलो सस्ते में मिल गया। दूसरी तरफ दुकान का मालिक सोच रहा था, ये कितना बेवकूफ है, मैंने इसे ये नाइफ दस गुना प्राइस पर बेचा है, फिर भी ये लेकर चला गया। उसके बाद वो ड्राइवर को जल्द से जल्द हेडे मेंशन में चलने को कहता है। फिर वो जाते हुए मनी मन सोचता है, अब सिर्फ व्हील बचा हुआ है। व्हील पोर्टल को व्हील के नाम से भी जाना जाता है। ये एक ऐसी चीज है जिससे हम अपनी जान बचा सकते हैं एपोकलिप्स के टाइम पे, और ये सबसे ज्यादा उस टाइम पर भी काम आती है। इससे हम वाटर, फूड और मेडिसिन भी ले सकते हैं। जहाँ तक मुझे याद है उस हिसाब से तो सबसे पहला व्हील यहाँ पर होना चाहिए था। इस मेंशन एरिया में टैक्सी अलाउ नहीं है। गेट पर पहुंचते ही गार्ड उन्हें रोक देता है। तब वो ड्राइवर से कहता है, अंदर ले चलो, जो भी चार्जेस आएंगे उसके पैसे मैं तुम्हें दे दूंगा। ये सुनकर ड्राइवर तेजी से टैक्सी को अंदर की तरफ ले जाने लगता है। ये देखकर गार्ड जल्दी से हेडक्वार्टर में रिपोर्ट कर देते हैं इस बारे में। उसके बाद वो टैक्सी से उतर जाता है। तभी वहाँ पर गार्ड्स भी आ जाते हैं। उनमें से एक गार्ड कहता है, ओए बच्चे, तुझे मेरी बात सुनाई भी दे रही है या फिर नहीं, या फिर तू पागल बनने की कोशिश कर रहा है। ये सुनकर मिंग कहता है, वहाँ पर देखो। और जैसे ही वो सब गार्ड्स उस साइड देखते हैं तब वो शॉक्ड होते हुए पूछते हैं, ओरे मैया ये क्या देख लिया। इधर मिंग सोचता है दस साल पहले भी ऐसा ही हुआ था, एपोकलिप्स के आने का टाइम आ चुका है। फिर वो सोचता है आखिर इन लोगों ने व्हील को पीछे क्यों छोड़ दिया। फिर वो सोचता है आखिर इन लोगों ने व्हील को पीछे क्यों छोड़ दिया और लोगों को आपस में क्यों लड़ने दिया। क्या हिस्ट्री अपने आप को वापस रिपीट कर रही है? अगर ये सर्वाइवल गेम ऐसे ही चलता रहा तो मैं इस बार इस चांस को वापस नहीं जाने दूंगा और सबसे स्ट्रॉन्ग बनकर दिखाऊंगा। मैं अब अपने पुनर्जन्म को बर्बाद नहीं कर सकता।
तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा स्पेसशिप नीचे आने लगता है। ये देखकर तो गार्ड्स बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और वो सोचते हैं, आखिर यहाँ चल क्या रहा है? क्या यहाँ पर कोई मूवी का शूट हो रहा है? इधर हम मिंग को देखते हैं, जो उस स्पेसशिप को देखकर बोलता है, वही गोल्डन कलर, इसका मतलब यहाँ पर अटैक होने वाला है। ये देखकर वो वहाँ से भागने लगता है और मनी मन सोचता है, अगर ये वही स्पेसशिप है, इसका मतलब ये अटैक पाँच मिनट होने वाला है। फिर वो वहाँ से भागकर एक मेंशन में आता है, जहाँ वो छुपने के लिए उस मेंशन का बेल बजाता है। तब उस मेंशन से कोई पूछता है, आखिर तुम हो कौन? तब मिंग बताता है कि मैं डिलीवरी मैन हूँ, जल्दी से दरवाज़ा खोलो। फिर मेंशन का दरवाज़ा खुल जाता है। फिर वो अंदर जाते हुए सोचता है, ये बैटलशिप पाँच मिनट अटैक करने वाला है, तब तक के लिए मैं इस मेंशन के अंदर छुप जाऊँगा। और जब अटैक बंद हो जाएगा, तभी वहाँ उस मेंशन की लड़की आती है, जो उससे पूछती है, आखिर तुम हो कौन और यहाँ पर कर क्या रहे हो? तुम तो डिलीवरी वाले नहीं लग रहे, जल्दी से यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं पुलिस को बुला लूँगी। ये सुनकर मिंग उसे देखते हुए सोचता है, इसे देखकर ऐसा लग रहा है जैसा इसके पास कोई सी भी एबिलिटी नहीं है और ये मेरा कुछ भी नहीं कर पाएगी। तभी बाहर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, ये देखकर दोनों जने डर जाते हैं। तब मिंग मनी मन सोचता है, अटैक स्टार्ट हो चुका है। अब हम बाहर का सीन देखते हैं, जहाँ पर स्पेसशिप से बहुत सारे रॉकेट गिर रहे होते हैं, जहाँ हर जगह लोग मारे जा रहे थे और उन रॉकेट्स के साथ कुछ कैप्सूल्स भी गिरते हैं, जिसमें से ग्रीन गैस निकलती है, जिसे लोग जैसे इनहेल करते हैं वो एक ज़ॉम्बी बनने लगते हैं। अंदर से मिंग ये सब देख रहा होता है, तभी वो लड़की उससे पूछती है, आखिर बाहर हो क्या रहा है, इतना शोर क्यों हो रहा है वहाँ पर? फिर वो उसे अपने घर से जाने के लिए बोलती है, नहीं तो वो पुलिस बुला लेगी। लेकिन मिंग उसकी बात नहीं सुनता। तभी उसकी नज़र किचन की तरफ़ पड़ती है और फिर वो जैसे ही किचन में जाता है, तब वो लड़की भी उसका पीछा करने लगती है, जहाँ उसे वही व्हील दिखता है। ये देख कर वो सोचता है, मुझे लगा ही था ये व्हील यहीं पर आएगा। ये देख कर वो बहुत ही खुश होता है। फिर वो व्हील को देखते हुए बताता है, इस व्हील में ग्रे कलर का स्टोन लगा है, इसका मतलब ये सबसे लोएस्ट रैंक वाला व्हील है। तब वो लड़की उस व्हील को देखते हुए कहती है, अच्छा तो तुम इसके लिए यहाँ पर आए हो, लेकिन ये चीज़ मेरे घर में क्या कर रही है? तभी मिंग की नज़र व्हील में एक रिवॉर्ड पर पड़ती है, जो कि एक ग्रीन कलर का लिक्विड होता है। ये देख कर वो खुश होते हुए बताता है, ये इस व्हील में सबसे बढ़िया चीज़ होती है, इस लिक्विड को पीने से किसी का भी स्ट्रेंथ तीन गुना बढ़ जाता है। फिर वह सोचता है, अगर मेरा लेवल पाँच होगा तो मैं इस व्हील को एक्सेस कर सकता हूँ। और फिर वो जैसे ही अपना हाथ लगाता है, तब वो देखता है कि व्हील को एक्सेस करने के लिए सात लेवल चाहिए होता है और साथ में एक क्रिस्टल की ज़रूरत पड़ेगी। ये देख कर मिंग शॉक्ड होते हुए सोचता है, आखिर ये हो क्या रहा है, अब मैं दो लेवल कैसे बढ़ाऊं? फिर हम व्हील को देखते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे वेपन, मेडिसिन, फ़ूड, ये सारी चीज़ें होती है और साथ ही साथ उसमें एक जोकर का कार्ड होता है जिसे लकी कार्ड भी कहते हैं। तभी वो लड़की उससे पूछती है, आखिर तुम कर क्या रहे हो और ये व्हील मेरे घर पे क्या कर रहा है और तुम किस कार्ड के बारे में बात कर रहे हो? तब मिंग उसे बताता है, तुम्हें पता नहीं है, ये एक जोकर कार्ड है जिससे तुम्हारा स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। फिर वो उस लड़की को देखते हुए कहता है, ये लड़की अभी तक ज़ॉम्बी में नहीं बदली, इसका मतलब इसके अंदर रेजिस्टेंस पावर है जो इसे ज़ॉम्बी बनने से रोक रही है, मतलब ये मेरे साथी बन सकती है। फिर वो बताता है, इस कार्ड से तुम्हारी पावर इनहेंस हो जाएगी या फिर तुम्हें एक बहुत ही बड़ी स्ट्रेंथ मिल सकती है, नहीं तो तुम्हें एक स्ट्रॉन्गर पेट मिल सकता है। ये सुनकर वो लड़की कहती है, तुम अपना ये बकवास बंद करो। तब मिंग कहता है, बाहर देखो, बाहर अब सब शांत हो चुका है। ये देखकर वो लड़की बोलती है, हाँ अब कुछ भी बाहर से शोर नहीं आ रहा।
फिर वो जैसे ही गेट पर जाती है, तब वो देखती है कि वहाँ पर एक ज़ॉम्बी होता है। वो देख कर तो बहुत ज़्यादा डर जाती है। तभी वो ज़ॉम्बी उस पर अटैक कर देता है, जिससे वो अपने आप को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन वो बचा नहीं पाती, क्योंकि वो ज़ॉम्बी उससे बहुत ताकतवर होता है। तभी वहाँ मिंग आता है, जो अपना चाकू निकालते ही उसे काट देता है और फिर उसे मारने के बाद उसके अंदर से क्रिस्टल निकालने लगता है। ये देखकर वो लड़की सोचती है, ये क्रिस्टल तो वैसा ही है, जैसा उस व्हील में लगा हुआ था। तभी वहाँ पर दो और ज़ॉम्बी आते हैं। ये देखकर वो लड़की डरते हुए कहती है, वो देखो दो और ज़ॉम्बी आ रहे हैं। तभी उसके सामने मिंग खड़ा हो जाता है। फिर वो उन दोनों ज़ॉम्बीज को मार देता है, क्योंकि वो पिछले लाइफ में ऐसे बहुत से अनगिनत ज़ॉम्बी से लड़ा हुआ था और उसे ऐसे ज़ॉम्बी से लड़ने का एक्सपीरियंस था। वो लड़की उसे ऐसे ज़ॉम्बीज को मारते हुए देखकर पूछती है, तुमने ये कैसे किया? आखिर तुम हो कौन? तब मिंग अपना नाम बताता है और उससे उसका नाम पूछता है। तब वो लड़की अपना नाम मूसन फ़ी बताती है। ये सुनकर तो मिंग बहुत ज़्यादा शॉक्ड होता है और मनी मन सोचता है, मेरे पिछले लाइफ में मूसन फ़ी नाम की एक लड़की थी, जो कि एक नाइन्थ ग्रेड की लेजेंडरी Fighter थी। क्या ये सच में वही है? तब वो लड़की डरते हुए उससे पूछती है, आखिर ये सब चल क्या रहा है? तब मिंग उसे बताता है, कुछ एलियन बैटल शिप्स ने हमारे धरती पर एक ग्रीन गैस छोड़ दिया है, जिस कारण यहाँ पर जितने भी वीक लोग हैं, वो सब ज़ॉम्बी बन जा रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी है, जो कि ज़ॉम्बी नहीं बन रहे, जैसे कि मैं और तुम। ये सुनकर मिंग उससे पूछती है तो अब हम क्या करें? क्या सरकार या मिलिट्री हमें बचाने आएगी? तब मिंग बोलता है, शायद नहीं, क्योंकि कुछ ही देर में बाहर की दुनिया के साथ साथ सरकार और मिलिट्री भी खत्म हो जाएगी और हमें खुद ही अपने आप को प्रोटेक्ट करना होगा। ये सुनकर वो लड़की शॉक्ड होते बोलती है तो अब हम क्या करें? ये देखकर मिंग सोचता है, क्या ये वही लड़की है जो एक नाइन स्टार की Fighter बनेगी? आखिर ये एक नाइन ग्रेड की Fighter कैसे बनी? देखने में तो ये बहुत ही मामूली सी लगती है। फिर वो सोचता है, खैर छोड़ो, वैसे भी मुझे एक साथी की ज़रूरत थी जो मुझे असिस्ट कर सके और ये इसके लिए बेस्ट है। फिर वो उसे बोलता है, चलो मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें सब कुछ ज़ॉम्बीज के बारे में एक्सप्लेन करता हूँ। और उसके बाद वो फिर से वही व्हील के पास जाकर बोलता है, इस व्हील से हम कोई सा भी सप्लाई मंगा सकते हैं दूसरी दुनिया से, लेकिन उसके लिए हमें क्रिस्टल की ज़रूरत पड़ेगी। हमें एक व्हील को स्पिन करने के लिए सात क्रिस्टल चाहिए, यानी हमें सात ज़ॉम्बीज को मारना पड़ेगा। ये सुनकर वो लड़की कहती है, इसका मतलब इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे व्हील्स है है ना? तब मिंग कहता है हाँ ऐसे बहुत सारे व्हील्स है, और ये तो बस एक लो लेवल का व्हील है, जो कि सिल्वर व्हील है। फिर वो मनी मन सोचता है, ये लड़की बहुत ही ज़्यादा समझदार है। तब वो लड़की उससे पूछती है, आखिर तुम्हें इसके बारे में इतना कुछ कैसे पता? ये सुनकर मिंग सोचता है, मैं इसे कैसे बताऊँ कि मैं reborn हुआ हूँ और मुझे बताना भी नहीं चाहिए। फिर वो उसके बातों को काटते हुए कहता है, क्या तुम इस व्हील को स्पिन करना चाहती हो? ये सुनकर वो लड़की खुशी खुशी हाँ में जवाब देती है। तब मिंग बोलता है, ठीक है, लेकिन अभी हमें चार और क्रिस्टल की ज़रूरत है, जो कि मैं बाहर जा रहा हूँ लाने के लिए। मुझे चार ज़ॉम्बीज को मारना होगा। ये सुनकर वो लड़की कहती है, क्या तुम ज़ॉम्बीज को मारने जा रहे हो? अब हमें मिंग को बाहर दिखाया जाता है, जहाँ वो देखता है कि वहाँ पर सभी के सभी लोग ज़ॉम्बी बन चुके हैं। ये देखकर वो वहाँ के सभी ज़ॉम्बीज को मारने लगता है और एक एक करके मारकर उनमें से क्रिस्टल निकालने लगता है। उसके लिए ज़ॉम्बीज को मारना बहुत ही आसान था, क्योंकि उसने पिछले लाइफ में पूरे दस साल यही काम किया था। तभी उसे कुछ आवाज़ आती है और जब वो पीछे देखता है, तब वो देखता है कि वो एक लड़की की आवाज़ है, जिसके पीछे ज़ॉम्बी भाग रहे थे और वो उनसे बच के भाग रही होती है। फिर वो मिंग के पीछे आकर छुप जाती है और उसे बचाने के लिए बोलती है, ये देखकर मिंग अपने चाकू को लेकर खड़ा हो जाता है। अब हम देखते हैं कि मिंग बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है और फिर वो एक एक करके दोनों को मार देता है। तभी हम देखते हैं कि उस लड़की को ज़ॉम्बी ने पहले काट लिया था, जिस कारण वो भी ज़ॉम्बी बन जाती है और वो मिंग पर अटैक कर देती है। लेकिन मिंग यहाँ बहुत ही फास्ट होता है, वो उसे भी बिना पीछे देखे ही मार देता है। तभी वो देखता है उसमें से कुछ गिरता है, जो कि मिंग देख लेता है। अब हम मिंग को घर पर देखते हैं, जहाँ वो उस लड़की से बताता है, मैंने टोटल ग्यारह क्रिस्टल इकट्ठा किया है और मेरे पास पहले से तीन थे, यानी हम दो बार व्हील को स्पिन कर सकते हैं। ये देखकर वो लड़की बहुत ही खुश होती है। फिर मिंग बोलते, चलो मैं दिखाता हूँ इस व्हील को कैसे स्पिन करते हैं। फिर वो अपने साथ क्रिस्टल को उसके अंदर डाल देता है और वो व्हील को स्पिन करता है। तब वो व्हील घूमने लगता है और वो देखता है कि रिवॉर्ड आया है, जिसे देखकर वो लड़की तो बहुत खुश होती है, लेकिन मिंग नहीं होता क्योंकि वो पीरियड एपोकलिप्स होता है। फिर वो लड़की अपने फ्रिज को खोलते हुए कहती है, मेरे पास बहुत ही खाना है जो कि हम दोनों के लिए काफी है। लेकिन यहाँ मिंग बहुत ही उदास था क्योंकि उसने अपना एक चांस खो दिया था। फिर वो उस लड़की से बोलता है, ये लो अब तुम अपना लक ट्राई करो। तब मुसिन फी उस क्रिस्टल को लेकर एक एक करके उसके अंदर क्रिस्टल लगाने लगती है। इधर मिंग उसे देखकर सोच रहा होता है, ये पास्ट में एक नाइन्थ ग्रेड के Fighter थी और अभी हमारे लिए एक एक व्हील बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तभी वो देखते हैं कि उस व्हील में एक कार्ड आया होता है। ये देखकर मोशन फी बोलती है, ये तो बस एक कार्ड है, मेरा लक बहुत ही खराब है। लेकिन हम मिंग को देखते हैं जो कि उस कार्ड को देख कर बहुत ही शॉक्ड होता है क्योंकि वो एक एलिमिनेशन कार्ड होता है। फिर हमें बताया जाता है कि एलिमिनेशन कार्ड क्या होता है। इस कार्ड की हेल्प से वो उस व्हील के किसी भी एक अवार्ड को कैंसिल कर सकते हैं, यानी एलिमिनेट कर सकते हैं। तब मिंग बोलता है, वैसे अभी हमें इसकी जरूरत तो नहीं है, लेकिन क्या पता फ्यूचर में काम आ जाए। फिर वो मोशन फी से पूछता है, क्या तुम्हारा लक इतना अच्छा पहले से था? तब वो लड़की बताती है, आज तक मैंने जितने भी कॉम्पिटिशन खेले हैं उसमें मैं हमेशा फर्स्ट आई हूँ। ये सुनकर मिंग बहुत ज्यादा शॉक्ड होता है क्योंकि वो बहुत ही अनलकी होता है और आज तक उसने एक भी प्राइज नहीं जीता है। फिर वो हंसते हुए मनी मन सोचता है, ये बहुत ही लकी है और मैं इसका यूज करूंगा इस व्हील को ओपन करने के लिए। और ये सीन यहीं कट होता है। अब हम नेक्स्ट मिंग को देखते हैं जो कि क्रिस्टल को इकट्ठा करने के लिए बाहर जा रहा होता है। तभी वहाँ मोशन फी आती है जो उससे पूछती है, क्या तुम सुबह सुबह जा रहे हो? ये सुनकर मिंग बोलता है, आज का मेरा टारगेट है कि मैं सौ क्रिस्टल लेकर आऊंगा। तब मिंग सोचती है, ये कितना भरोसेमंद है और कितना पावरफुल है। और मनी मन सोचती है, मैं घर पर ऐसी बैठ के टाइम वेस्ट नहीं कर सकती, मुझे भी कुछ करना होगा। फिर वो किचन में जाती है और बोलती है, एक औरत के लिए किचन ही सब कुछ होता है, तो मैं मिंग के लिए बहुत ही अच्छा खाना बनाऊंगी। अब हम देखते हैं मिंग अपने क्रिस्टल को इकट्ठा करके घर आ गया था और वो जैसे घर में एंट्री करता है तभी वहाँ मोशन फी भागते हुए आती है। तब मिंग बोलता है, मेरे पास दो न्यूज है, एक है बैड न्यूज और दूसरा है गुड न्यूज, बोलो तुम क्या सुनना चाहती हो? ये सुनकर मोशन फी घबराते हुए कहती है, अच्छा ऐसा करो, मुझे पहले अच्छी खबर सुनाओ। तब मिंग बोलता है, हमारे एरिया में एक भी ज़ॉम्बी नहीं है क्योंकि मैंने उन सबको मार दिया है। ये सुनकर मोशन फी बोलती है, ये तो बहुत ही अच्छा न्यूज है। तब मिंग बोलता है, लेकिन मैंने इतने ज़ॉम्बीज को मारा है, लेकिन मुझे बस इतने ही क्रिस्टल मिले हैं, मैंने घर घर जाकर सारे ज़ॉम्बीज को मारा है, लेकिन इतना ही इकट्ठा कर पाया। फिर वो मोशन फी से बोलता है, मैं बहुत ही थक गया हूँ, क्या खाने के लिए कुछ है?
ये सुनते ही मुसनफी परेशान होने लगती है। फिर वो अपना बनाया हुआ खाना सर्व करती है, जो कि उसने खराब कर दिया था। फिर वो चिल्लाते हुए कहती है, प्लीज़, मैंने जो भी बनाया उसे खा लो, क्योंकि मुझे खाना बनाना नहीं आता। तब मिंग उस खाने को खाते हुए कहता है, वैसे खाना उतना भी खराब नहीं है, ये बस दिखने में खराब लगता है, लेकिन इसका टेस्ट अच्छा है। ये सुनकर मोशन थोड़ी रिलीव्ड होती है। फिर मिंग मनी मन सोचता है, मुझे जो खाना मिलेगा मैं उसे खा लूँगा, क्योंकि पिछले लाइफ में तो मुझे भूख के कारण इंसानों का मांस खाना पड़ा था। फिर वो बोलता है, ठीक है, मेरा पेट भर गया, चलो अब व्हील को स्पिन करते हैं। फिर वो दोनों मिलकर व्हील को स्पिन करते हैं, जहाँ उन्हें दो स्पिन में ही बहुत ही अच्छे वेपन्स मिलते हैं। तब मुसिन बोलती है, ये लो अब लास्ट वाला तुम स्पिन करो। ये सुनकर मिंग बोलते नहीं, एक काम करो तुम ही करो, क्योंकि मेरा लक बहुत ही खराब है। तब मुसन फी उसके हाथों पर फूकते हुए कहती है, ये लो मैंने अपना लक तुम्हारे हाथों में ट्रांसफ़र कर दिया है, तो अब तुम स्पिन कर सकते हो। ये करने के बाद हम देखते हैं कि दोनों ब्लश कर रहे होते हैं। अब मिंग व्हील को देखते हुए कहता है, अब इसके अंदर सिक्स रिवॉर्ड है और मुझे उसमें से ग्रीन लिक्विड चाहिए, जो कि एक इनहेंस पोशन है। ये देखकर मुँह बोलती है, क्यों ना हम इस एलिमिनेशन कार्ड का यूज़ करें, और फिर वो उस कार्ड को ऊपर करती है। वैसे ही वो कार्ड यूज़ हो जाता है और वो कार्ड जलने लगता है। ये देखकर मिंग बहुत ज़्यादा शॉक्ड होता है, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि वो इस कार्ड को अभी यूज़ करे। तब मुँह उससे माफ़ी मांगते हुए कहती है, मुझे माफ़ करना, ये मुझसे गलती से यूज़ हो गया। तब मिंग कहता है, कोई बात नहीं। और उसके बाद वो दोनों स्पिन करते हैं और फिर वो दोनों भगवान से प्रे करने लगते हैं कि प्लीज़ प्लीज़ वो इनहेंस पोशन आ जाए। और उनका लक इतना अच्छा होता है कि उन्हें वो ग्रीन पोशन मिल ही जाता है। ये देखकर वो दोनों बहुत ही खुश होते हैं। इस इनहेंस पोशन को पीने से किसी की बॉडी की एबिलिटी तीन गुना बढ़ जाती है। फिर मिंग कहता है, ये पोशन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमारे बहुत काम आने वाला है। ये देखकर मुँह कहती है हाँ अगर तुम इसे अप्लाई करोगे तो तुम्हारा स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा और तुम ज़ॉम्बीज को बहुत ही आसानी से मार पाओगे। तब मिंग बोलता है, तुम्हें इतनी जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। फिर वो उस ग्रीन पोशन को लेकर उसमें हेपरिन मिलाने लगता है और बोलता है, मैंने सोचा नहीं था कि ये हेपरिन यहाँ पर काम आएगा। ये देखकर मुँह कहती है, इससे तुम एक बॉटल को डबल कर सकते हो। तब मिंग कहता है हाँ तुम कुछ हद तक ठीक हो, इस दुनिया में ऐसे ही बहुत सारे व्हील्स आएँगे जिससे हम लोगों से इस बॉटल को ट्रेड कर सकते हैं, या तो कोई कार्ड के लिए या फिर दूसरी एबिलिटी के लिए। ये सुनकर मुँह कहती है हाँ तुम सही कह रहे हो, लेकिन तुम्हें ये सब कैसे पता? ये सुनकर मिंग बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता है। फिर वो उसके बातों को काटते हुए कहता है, इस पोशन को रेडी करने के लिए हमें यहाँ के टेम्परेचर को मेंटेन करना पड़ेगा, और हाँ तुम इस बात को सीख लो, तुम्हें भी ये करना आना चाहिए। तब मुँह कहती है हाँ मैं समझ गई, मैंने ये सब कुछ अपने दिमाग में छाप लिया है। फिर मिंग बोलता है, मैं इसी मेथड से अब दूसरा बॉटल बनाऊँगा। तब मुँह उससे पूछती है, लेकिन तुम्हें सब कैसे पता? तभी मिंग उसे शांत कराते हुए कहता है, एक मिनट। फिर वो अपने पीछे जाकर देखता है, तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है। ये सुनकर मिंग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। फिर वो मुँह का हाथ पकड़ते हुए वहाँ से भागते हुए कहता है, चलो यहाँ से। तब मुँह उसे पूछते है, क्या हुआ, कोई ज़ॉम्बी होगा ना, तुम उसे मार देना। फिर मिंग उसे बताता है, ये कोई ज़ॉम्बी से कुछ बड़ा है, वो एक मॉन्स्टर बग है। फिर हमें पता चलता है उस गैस से बहुत से इंसान ज़ॉम्बी बन गए थे, लेकिन दुनिया पर ऐसे बहुत सारे जीव है जैसे चींटी, कीड़े, बग्स, ये सब भी म्यूटेंट बन चुके हैं और इनका साइज़ भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तभी हम देखते हैं कि वो बग्स गेट को तोड़ने लगते हैं और फिर वो सब ऊपर जाने लगते हैं। वो बग्स नंबर में भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। इधर मिंग ऊपर वाले कमरे में पहुंचकर उस गेट को बंद कर देता है।
और फिर वो मुँह से हेल्प माँगता है एक टेबल को खिसका कर गेट को ब्लॉक करने के लिए, ताकि वो बग्स अंदर ना आ पाए और ना ही गेट को तोड़ पाए। तब मुँह उससे पूछती है, आखिर वो किस टाइप का बग्स है? तब मिंग उसे बताता है, ये एक स्टिंगर टाइप्स के बग्स होते हैं जो कि इंसानों को खाते हैं। और तभी वहाँ पर अचानक से वो बग्स आ जाते हैं और उस दरवाजे को तोड़ने लगते हैं। ये देखकर मुँह बहुत ज़्यादा डर जाती है और फिर वो मिंग को गले लगा लेती है। ये देखकर मिंग कहता है, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पर तुम्हें बचाने के लिए हूँ। ये सुनकर मिंग सोचती है, मैं इसके पास बहुत ही सेफ़ फील करती हूँ। तब मिंग उसे बताता है, एक काम करो, तुम उस वाले कमरे में छुप जाओ, तब तक मैं इन बग्स से लड़ता हूँ और जब तक मैं तुम्हें बाहर आने के लिए ना बोलूँ तब तक मत आना। ये सुनकर मुँह कहती है, क्या तुम मेरे साथ नहीं आओगे? तब वो कहता है, नहीं, कुछ ही टाइम की बात है, मैं इन्हें खत्म करके तुम्हारे पास आता हूँ। फिर मुँह वहाँ से चली जाती है और तभी वो बग्स गेट को तोड़ के अंदर आने लगते हैं और मिंग को चारों तरफ़ से घेर लेते हैं। तब मिंग उस पोशन को निकालते हुए कहता है, वैसे इसके साइड इफेक्ट्स तो बहुत सारे हैं जिससे मुझे नफरत है, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। फिर वो उस पोशन को पी लेता है जिससे उसे साइड इफेक्ट्स होने लगते हैं। उसकी आँखें लाल होने लगती है और उसके बॉडी में दर्द होने लगता है। तभी एक बग उसके ऊपर हमला कर देता है, जिसे मिंग एक ही स्लैश में मार देता है और फिर वो एक एक करके सभी बग्स को मारने लगता है। फिर हम देखते हैं कि मिंग ने सभी बग्स को मार दिया होता है। फिर वो सोचता है, मुझे पहले इन बग्स की रानी को मारना होगा, नहीं तो इनकी आबादी बहुत ही ज़्यादा है और ये मेरे पास आते ही रहेंगे। तभी वहाँ पर क्वीन की एंट्री होती है। ये देखकर मिंग कहता है, बहुत बढ़िया, तुम बहुत ही सही टाइम पर आई हो। तभी वो बग उसके ऊपर अटैक कर देता है। ये देखकर मिंग वहाँ से जंप करता है और उससे बच जाता है। फिर वो उससे कहता है, क्या तुम अपने आर्मी का मुझसे रिवेंज लेने आई हो? लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि मुझे पता है तुम्हें कहाँ पर मारना है। फिर वो उछल कर उस बग के पीठ पर मारता है और उसे वहीं खत्म कर देता है। उन बग्स को मारने के बाद मिंग बहुत ज़्यादा थक जाता है और मन ही मन सोचता है, जितना मैं अपने पावर का यूज़ करूँगा उतना ही मुझे अफेक्ट पड़ेगा और इससे बहुत ही दर्द होता है। फिर वो दरवाजे को खोलते हुए कहता है, मुँह अब तुम बाहर आ सकती हो। ये देखकर मुँह खुश होते हुए उसे हक कर लेती है। ये देखकर मिंग कहता है, आखिर तुम रो क्यों रही हो? ये तो बस एक छोटा सा एपोकलिप्स था। ये सुनकर मुँह शर्माते हुए कहती है, रो कौन रहा है? हमारे चारों तरफ़ गैस है, जिस कारण मेरे आँखों में इचिंग हो रही है और मेरे आँखों से खुद ही आँसू निकल रहे हैं। ये सुनकर मिंग हँसते हुए कहता है, अच्छा ऐसी बात है। फिर हम देखते हैं कि मुँह वहाँ पर शर्मा रही होती है। फिर हम देखते हैं कि वहाँ पर मुँह एम्बेरस फील कर रही होती है। फिर वो अपने रूम में उन सभी बग्स को देखते हुए कहती है, इतने सारे बग्स, आखिर हम इनके बॉडी का क्या करें? तब मिंग कहता है, ये हमारे बहुत ही काम आने वाला है। तब मुँह थोड़ा शॉक्ड होती है। तब मिंग बताता है, फ़िलहाल तो हम खाने को दूसरी जगह से इकट्ठा कर सकते हैं क्योंकि अभी खाना अवेलेबल है, लेकिन आने वाले सालों में पूरा खाना धरती से खत्म हो जाएगा और हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। तब मुँह कहती है, हाँ, इस एपोकलिप्स की वजह से पूरे फ़सल भी खराब हो जाएगा और हम फ़सल को नहीं उगा पाएँगे। तब मिंग कहता है, हाँ तुमने सही कहा, फ्यूचर में हमें खाना तीन तरीके से मिलेगा। पहला जो कि अनएक्सपायर्ड खाना होगा, दूसरा जो खाना हमें व्हील से मिलेगा, तीसरा हमें इन्हीं वर्म्स को खाना पड़ेगा। ये सुनकर मुँह थोड़ा शॉक्ड होती है और उससे कहती है, क्या हमें इन वर्म्स को खाना पड़ेगा? तब मिंग उससे कहता है, वेल इन कीड़ों को खाना तो इंसानों के मांस को खाने से बहुत ही बेहतर है। ये सुनकर तो मुँह परेशान होते हुए कहती है, क्या हमें इंसानों का मांस खाना पड़ेगा?
दरअसल उसे पता नहीं होता कि आने वाले फ्यूचर में पूरा खाना ही खत्म हो जाएगा तो उनके पास खाने का ऑप्शन बचेगा ही नहीं तो उन्हें ना चाहकर भी इंसानों का मांस खाना पड़ेगा।
और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें नेक्स्ट सीन में एक बाल्टी में दिखाया जाता है, जहाँ किसी ने बक्स को काट कर उसके टुकड़े करके एक बाल्टी में डाल दिया था और वो बक्स अभी भी हिल रहे होते हैं। फिर हमें मुँह को दिखाया जाता है, जो कि एक बग के सामने खड़े होते हुए सोचती है, मुझे ये करना ही होगा। और फिर वो बड़ी तेज़ी से काटने लगती है। तभी वहाँ मिंग आता है, जो उसे ऐसे भयानक तरीके से काटते हुए कहता है, तुम तो अपना काम बहुत ही अच्छे से करती हो, ये मीट कटिंग का काम तुम्हारे लिए बेस्ट है। ये सुनकर मुँह अपना मांस खटाते हुए कहती है, आखिर तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्या तुम मुझे परेशान करना चाहते हो? तुम्हें पता है ना, ये काम कितना घिनौना है, और अगली बार ऐसा मत बोलना। ये सुनकर मिंग बोलता है हाँ। और इस बार मुझे कुछ दूर जाना पड़ेगा ज़ॉम्बीज को मारने के लिए, ताकि मैं और क्रिस्टल को इकट्ठा कर सकूँ, जिससे हम व्हील्स को घुमा सके। ये सुनकर मुँह थोड़ा निराश होती है, क्योंकि उसे डर था कि अगर मिंग ज़ॉम्बी से लड़ने जाएगा तो तो वो भी ज़ॉम्बी बन सकता है। फिर वो खड़े होते हुए कहती है, ठीक है, मैं तुम्हारे कपड़े धो दूँगी। उसे ऐसा देखकर मिंग कहता है, डरो मत, मैं वापस पक्का आ जाऊँगा। और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें मिंग को बाहर जाते हुए दिखाया जाता है, जहाँ मुँह उसे जाते हुए देखकर परेशान होती है और मनी मन सोचती है, प्लीज़ वापस आ जाना। अब हम मिंग को देखते हैं, जिसे सिटी में जाते जाते शाम हो गई थी। फिर वो देखता है कि उसके आसपास बहुत सारे ज़ॉम्बीज मरे पड़े हुए थे। ये देखकर वो मनी मन सोचता है, शायद ज़ॉम्बी ज़ॉम्बी ने फाइट की होगी, इस कारण ये सब मर चुके हैं। वो आगे जा ही रहा होता है, तभी उसे एक आवाज़ आती है, प्लीज़ मुझे बचा लो। ये सुनकर मिंग रुक जाता है और वो पीछे देखते हुए सोचता है, आखिर ये स्टूपिड है कौन जो इतनी तेज़ी से चिल्ला रही है। अगर ये ऐसी चिल्लाती रही तो इसकी आवाज़ सुनकर आसपास के सभी ज़ॉम्बीज हमारी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाएँगे। अब हम मिंग को देखते हैं जो एक गली में जाता है, जहाँ उसे एक लड़की दिखती है। तभी वो लड़की उससे कहती है, प्लीज़ मुझे बचा लो। ये देखकर मिंग उसका मुँह पकड़ते हुए कहता है, शांत रहो, नहीं तो ज़ॉम्बी हमारी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाएँगे। लेकिन इन सब में बहुत ही देर हो चुका था। फिर हम देखते हैं कि उनके आसपास बहुत सारे ज़ॉम्बी होते हैं जो उन्हें खाने के लिए बढ़ने लगते हैं। तभी एक ज़ॉम्बी उस लड़की पर अटैक करता है। ये देखकर मिंग उसे खींचते हुए अपना चाकू निकाल लेता है और वो ज़ॉम्बी से फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है। और फिर जिस ज़ॉम्बी ने उस लड़की का हाथ पकड़ा था, मिंग उसका गर्दन काट देता है। तब वो देखता है कि बहुत सारे ज़ॉम्बीज उसके आगे बढ़ रहे हैं। ये देखकर वो उन्हें एक एक करके मारने लगता है। फिर वो उस लड़की को धक्का देते हुए कहता है, यहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज है, इसलिए यहाँ से भाग जाओ। ये देखकर वो लड़की वहाँ से भाग जाती है और एक गली में आकर रुक जाती है। तभी उसे एक दरवाज़ा दिखता है। ये देखकर वो उस दरवाजे को खोलकर उस रूम के अंदर चली जाती है और वहाँ खड़े होकर हाँफने लगती है। हम देखते हैं कि वो लड़की इतनी डर जाती है कि उसकी आँखों से आँसू निकल रहे थे। फिर वो दरवाजे से बाहर आते हुए मिंग को देखती है, जो ज़ॉम्बीज को कुत्ते की तरह काटे जा रहा था, बिल्कुल फ्रूट कटर की तरह। फिर वो चिल्लाते हुए मिंग को अंदर आने के लिए कहती है। ये देखकर मिंग उन ज़ॉम्बीज को मारते हुए उस दरवाजे की तरफ़ बढ़ने लगता है, लेकिन तभी कुछ ज़ॉम्बीज उसके जैकेट को पकड़ लेते हैं, लेकिन मिंग कैसे भी करके अंदर आ जाता है और फिर वो दरवाजे को जैसी बंद करता है, तभी एक ज़ॉम्बी अपना हाथ लगा लेता है, जिस कारण वो दरवाजे को बंद नहीं कर पाते। ये देखकर वो दोनों शॉक्ड होते हैं और उससे डर कर ऊपर की तरफ़ भागने लगते हैं। तब बहुत सारे ज़ॉम्बी भी उनका पीछा करने लगते हैं। अब हम मिंग को सीढ़ियों पर भागते हुए देखते हैं, जहां वो बहुत ही तेज़ी से भाग रहा होता है, जिस कारण वो लड़की उसके पीछे आ जाती है और उस लड़की की स्पीड कम होती है, जिस कारण वो स्लो भाग रही होती है। तभी एक ज़ॉम्बी उसका पैर पकड़ लेता है और उस लड़की को अपनी तरफ़ खींचने लगता है और मिंग भी इसे नोटिस करता है। तब वो कूदते हुए उस ज़ॉम्बी का गला उड़ा देता है और उसे उठाते हुए पीछे आने लगता है। फिर हम देखते हैं कि मिंग सीढ़ियों के स्टेज पर खड़ा होता है और उसके सामने से बहुत सारे ज़ॉम्बी आ रहे होते हैं। ये देखकर वो सोचता है, ये ज़ॉम्बीज बहुत ही ज़्यादा है, मैं इनसे फाइट कैसे कर पाऊँगा? तभी हम देखते हैं कि उनके आसपास बहुत ज़्यादा रोशनी होने लगती है। ये देखकर वो सोचता है, आखिर ये है क्या? और जब वो पीछे देखता है, तब वो देखता है कि एक बड़ी बिल्डिंग के पास एक लाइट जैसा कुछ गिर रहा होता है, जो कि एक उल्का पिंड की तरह दिख रहा होता है। ये देखकर वो शॉक्ड होते हुए सोचता है, ये तो डंजन की है, यह अपेयर होना स्टार्ट हो चुका है। फिर हमें बताया जाता है कि डंजन की एक बहुत ही रेयरेस्ट आइटम होता है और ये की ही इकलौता तरीका होता है जिससे तुम मिस्टीरियस लैंड के पास पहुँच सकते हो। तब मिंग उसे देखते हुए सोचता है, ये डंजन की बहुत ही कीमती होता है। मेरे पिछले लाइफ में हाई ग्रेड के फाइटर्स भी इसे देख नहीं पाए थे। और फिर वो मनी मन सोचता है, मैं इसे कैसे भी करके हासिल करके रहूँगा। तभी वो लड़की चिल्लाते हुए कहती है, अपने पीछे देखो। तब हम देखते हैं कि एक ज़ॉम्बी ने उसके ऊपर अटैक कर दिया होता है। ये देखकर मिंग परेशान हो जाता है क्योंकि उसके आसपास बहुत सारे ज़ॉम्बी आते हैं, लेकिन फिर भी मिंग उस ज़ॉम्बी को पंच मारता है और उससे कैसे भी बच जाता है। फिर वो उन ज़ॉम्बीज को देखते हुए सोचता है, मैं इनमें से दस को तो आराम से मार सकता हूँ। फिर वो उन ज़ॉम्बीज को मारने लगता है। वो किसी का गला काटता है और किसी का हाथ, और ज़ॉम्बीज के डेड बॉडी हवा में उड़ रहे होते हैं। ये सब देखकर वो लड़की शॉक्ड होती है। फिर वो मनी मन सोचती है, कुछ दिन पहले जो मैंने सोचा था वो सब मैंने हासिल कर लिया था, लेकिन अब देखो क्या हो रहा है। फिर हमें बताया जाता है वो लड़की बहुत ही फ़ेमस है अपनी सुंदरता के कारण। उसके आसपास लड़के मंडराते रहते हैं और उसकी फैमिली भी बहुत ही अच्छी है, साथ ही साथ वो बहुत ही अमीर है। वो अपने यूनिवर्सिटी में भी टॉप करती है और हमेशा टॉप थ्री में आती है। फिर वो कहती है, मैंने जो भी ड्रीम देखा था वो सब मैंने हासिल कर लिया था, लेकिन इस ज़ॉम्बी एपोकैलिप्स के कारण मेरा पूरा परिवार खत्म हो गया। फिर हम देखते हैं कि बहुत से ज़ॉम्बीज ने उसकी पूरी फैमिली को मार दिया था उसके आँखों के सामने ही, और उसके फादर भी एक ज़ॉम्बी बन जाते हैं और उसे खाने के लिए आते हैं। फिर वो बताती है कि मेरी पूरी दुनिया खत्म हो गई। अब हम देखते हैं वो लड़की डर के कारण नीचे बैठ गई थी और मनी मन सोचते हैं क्यों ना मैं मर जाऊँ क्योंकि मेरी पूरी दुनिया खत्म हो चुकी है। तभी यंग उसे देखते हुए कहता है, पागलों की तरह वहाँ बैठना बंद करो और यहाँ से भाग जाओ। ये सुनकर उस लड़की को रियलाइज़ होता है कि उसे इस लाइफ में कैसे भी स्ट्रगल करके जीना ही पड़ेगा। फिर वो देखती है कि मिंग उसे बचाने के लिए ज़ॉम्बी से फाइट करे जा रहा है और वो बैठकर मरने की तैयारी कर रही है। फिर वो मिंग को देखते हुए सोचती है, ये बंदा बहुत ही पावरफुल है, इसने इतने सारे ज़ॉम्बीज को अकेले ही मार दिया। इधर मिंग भी उन सभी ज़ॉम्बीज को मारने के बाद एक चैन की सांस लेता है। फिर वो वहाँ से जाते हुए कहता है, अगर तुम्हें नहीं मरना तो मेरे पीछे आओ। इधर मिंग ऊपर जाते हुए सोचता है, मुझे जल्दी से उस डंजन की को ढूंढना चाहिए। फिर हम उस लड़की को देखते हैं जो मिंग को देखते हुए सोचती है, ये बंदा बहुत ही पावरफुल है, अभी कुछ देर पहले ही मैं मरने वाली थी लेकिन इसने मुझे बचा लिया।
फिर मिंग उस लड़की से कहता है, इस बिल्डिंग की छत दूसरी वाली छत से कनेक्टेड है, तो हम इस छत से भागकर तो हम इस बिल्डिंग से एस्केप कर सकते हैं। ये सुनकर वो लड़की हमें जवाब देती है। तब मिंग मनी मन सोचता है, इस बिल्डिंग के दो गली छोड़कर ही वो डंजन की मिलेगा और मुझे जल्दी से वहाँ पर जाना होगा। तभी वो थोड़ी देर आगे जाकर देखते हैं तो उन्हें बहुत ही अजीब सा फील होता है। फिर वो अपने सामने देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारी जड़ें होती है। ये देखकर वो दोनों सोचते हैं, आखिर ये है क्या? तब वो लड़की उस जड़ों के पास जाते हुए उसे टच करने की ट्राई करती है। तभी हम देखते हैं कि वो जड़े उस लड़की पर अटैक कर देते हैं और उसे कस कर जकड़ लेते हैं और धीरे धीरे कर कर वो प्लांट अपनी मजबूती को और तेज करने लगता है, जिस कारण उस लड़की को दर्द होने लगता है और वो लड़की चिल्लाने लगती है। ये देखकर मिंग अपने चाकू को निकाल कर उस पेड़ की सारी डालियों को काटने लगता है और उस लड़की को बचा लेता है। तब वो लड़की उसे देखते हुए सोचती है, इसने अपनी जान को जोखिम में डालकर मेरी जान बचाई है, कहीं ये मुझसे। तभी हम देखते हैं कि वो लड़की मिंग के कंधे पर अपना सिर रखते हुए सोचती है, कहीं ये बंदा मुझे पसंद तो नहीं करने लगा मेरी सुंदरता के कारण। तभी मिंग अचानक से उसे नीचे छोड़ देता है और उसे नीचे गिराते हुए कहता है, तुम बहुत ही भारी हो, हल्का थोड़ा वेट कम करो। ये सुनकर तो उस लड़की का मुँह बन जाता है। अब मिंग उन डालियों को काटने लगता है और आगे बढ़ते हुए सोचता है, इन ज़ॉम्बीज प्लांट ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। ये सुनकर वो लड़की सोचती है, ज़ॉम्बी प्लांट ये तो बस एक झाड़ी लग रही है। इधर मिंग उसे काटते हुए सोचता है, इन ज़ॉम्बी प्लांट्स ने मेरा बहुत टाइम वेस्ट कर दिया है। अब वो छत पे जाकर दरवाजे को खोलने लगता है। तभी वो लड़की उससे पूछते है, क्या हुआ?
तब मिंग कहता है, लगता है दरवाज़ा बाहर से भी बंद है। ये सुनकर वो लड़की कहती है, फिर अब हम क्या करें? तब मिंग कहता है, करना कुछ भी नहीं है। फिर वो दरवाजे को लात से मारकर तोड़ देता है और जब वो छत पर जाते हैं, तब वो देखते हैं कि वहाँ पर पहले से बहुत सारे लोग होते हैं जो ज़ॉम्बी से बचने के लिए वहाँ पर आए होते हैं। ये देखकर वो दोनों शॉक्ड होते हैं। तभी उनमें से एक बंदा बोलता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तब मिंग कहता है, हम यहाँ पर ज़ॉम्बी से बचने के लिए आए हैं। ये सुनकर वो बंदा कहता है, लेकिन तुमने दरवाजे को क्यों तोड़ा? क्या होगा अगर कोई ज़ॉम्बी यहाँ पर आ जाए? तब मिंग कहता है, मैंने ऑब्जर्व कर लिया है, अब यहाँ पर कोई भी ज़ॉम्बी नहीं आएगा। तब वो बंदा कहता है, नहीं, अगर कोई भाग कर आ गया तब हम क्या करेंगे? फिर हम देखते हैं कि उनमें से कुछ लोग उस दरवाजे को फिक्स करने का ट्राई करते हैं, लेकिन वो दरवाज़ा फिक्स नहीं होता। ये देखकर वो पीले बाल वाला बंदा गुस्सा हो जाता है और वो मिंग की तरफ़ बैठ करते हुए कहता है, तुम्हारे कारण अब हमारी जान खतरे में है। अगर यहाँ पर ज़ॉम्बी आ गए और हम सब मारे जाएँगे तो सब तुम्हारी गलती होगी। तभी उसके पीछे एक बंदा उसे शांत करवाते हुए कहता है, शांत हो जाओ। उसे भी पता नहीं था कि हम यहाँ पर है, इसलिए शायद उसने दरवाजे को तोड़ दिया। इधर वो लड़की उस बंदे को देखकर डर रही होती है। तभी उनकी नज़र बगल में जाती है, जहाँ वो देखते हैं कि बहुत सारे बंदे होते हैं जो वहाँ डर कर छुप रहे होते हैं। तब पीले बाल वाला बंदा कहता है, ये लोग भी तुम्हारी तरह ज़ॉम्बी से बचने के लिए आए हैं। फिर वो उससे कहता है, लगता है हमारे बीच कोई गलत फहमी हो गई है, बताओ अब तुम क्या करने वाले हो, क्या तुम्हारे पास कोई प्लान है? तब मिंग कहता है, हाँ, मुझे उस मिडिल स्कूल में जाना है। ये सुनकर वो बंदा हँसते हुए कहता है, अच्छा तो तुम उस मिडिल स्कूल में जाने का प्लान बना रहे हो, क्या तुम्हारा कोई फैमिली मेंबर उसमें फंसा हुआ है? लेकिन वहाँ जाना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि वहाँ की सारी गलियाँ ज़ॉम्बी से भरी हुई है। ये सुनकर मिंग कहता है, मुझे वहाँ पर जाना ही होगा क्योंकि वहाँ पर एक लाइट आकर गिरी थी जिसे मुझे देखना है। तब वो पीले बाल वाला बंदा कहता है, तुम बस उसे देखने के लिए वहाँ जाना चाहते हो, वाकई में तुम तो बहादुर दिखते हो।
तब मिंग उससे पूछता है, क्या तुम्हें कोई दूसरा रास्ता नहीं पता वहाँ जाने का? तब वो पीले बाल वाला बंदा कहता है, बगल का साइड में ही बिल्डिंग से कूद कर तुम उस गली में जा सकते हो, लेकिन तुम वहाँ जाने का सोचना भी मत, क्योंकि वो बिल्डिंग बहुत ही ऊँचा है और अगर तुम वहाँ से गिर जाओगे तो तुम्हारी जान भी जा सकती है। तब मिंग कहता है, कोई बात नहीं, मैं यहाँ से कूदूँगा। तब वो लड़की उसे रोकते हुए कहती है, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। ये सुनकर मिंग कहता है, ठीक है, ये बैग पकड़ लो। ये देखकर वो पीले बाल वाला बंदा हँसते हुए कहता है, क्या तुम इस लड़की के साथ इस बैग को पकड़कर कूदने वाले हो? एक काम करो, ये बैग मुझे दे दो, मैं इसे संभाल लूँगा और तुम जैसी बिल्डिंग से कूद जाओगे तो मैं इस बैग को भी तुम्हारे पास फेंक दूँगा। लेकिन वो लड़की उसे बैग देने से मना कर देती है। तब वो बंदा गुस्से में कहता है, ये बैग दे दो। तब मिंग उसे रस्सी से बांधते हुए कहता है, जल्दी से मेरे ऊपर आ जाओ। और फिर वो जैसी उसे बाँध कर कूदने वाला होता है, तभी वो बंदा अपने बैट से उसके हाथों पर मारता है और उसे बैग देने के लिए बोलता है। ये देखकर मिंग और वो लड़की दोनों उस पर गुस्सा होते हैं। तब मिंग कहता है, स्टूपिड, बहुत लेट हो गया। फिर वो बिल्डिंग से कूद जाता है। ये देखकर वो सभी बंदे शॉक्ड होते हैं और सोचते हैं, क्या ये पागल है? ये इस बिल्डिंग से कैसे कूद सकता है? ये तो बहुत ही इम्पॉसिबल है। फिर हम देखते हैं कि मिंग आराम से अगले बिल्डिंग में पहुँच भी जाता है। फिर मिंग उस लड़की को नीचे उतार देता है। अब हम देखते हैं कि वो लड़की डर के कारण कांप रही होती है। तब मिंग उससे पूछता है, क्या तुम ठीक हो? तब वो रोते हुए कहती है, हाँ ठीक हूँ। तभी हम देखते हैं कि उन दोनों को एक बंदा दूरबीन से देख रहा होता है और वो अपने जीप को बाहर निकालते हुए कहता है, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मुझे अब एक नया शिकार मिल गया है। फिर हम उस आदमी के शेडो को देखते हैं जो कि बहुत ही एविल दिख रहा था। अगर आपने पोकेमोन देखा है तो आपको पता होगा ये किस पोकेमोन की तरह दिख रहा है। फिर हम उसके बगल में कुछ आदमियों को देखते हैं जो एक लड़की के साथ बदतमीजी कर रहे होते हैं।
अब हमें स्कूल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे लोग बात कर रहे होते हैं। तभी उनमें से एक बंदा बोलता है, क्या तुम मुझे अपना सिगरेट दे सकते हो? ये सुनकर वो बंदा जो सिगरेट पी रहा था वो बोलता है, पागल हो गया है क्या? पहले ही यहाँ पर बहुत से कम चीजें मिल रही है, ऊपर से तू मेरा सिगरेट मांग रहा है, मुझे तो ये सिगरेट उस बुढ़े के बॉडी से मिला। तब दूसरा बंदा बोलता है, अगर तुम्हें सिगरेट या दारू चाहिए तो तुम्हें प्रिंसिपल के रूम में चेक करना चाहिए, ना कि बच्चों के, समझे? ये सुनकर वो बंदा बोलता है, लेकिन प्रिंसिपल रूम का रास्ता बच्चों ने ब्लॉक कर दिया है, अब हमें क्या करना चाहिए? तब उनमें से एक बंदा बोलता है, हम उन्हें पहले मारेंगे, उसके बाद ज़ॉम्बीज में फेंक देंगे। ये सुनकर दूसरा वाला बोलता है, लेकिन तुम लड़कियों को छोड़ देना हमारे लिए। ये सब वो सभी बातें कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर वही बंदा आता है जो किसी मॉन्स्टर से कम नहीं था, जो अभी अभी मिंग को दूरबीन से देख रहा था। उस इंसान को देखकर उनमें से एक टकला बोलता है, फिफ्थ ब्रदर आप आ गए, लेकिन यहाँ तो बहुत सारे ज़ॉम्बीज है, आखिर हम यहाँ से निकले कैसे? क्या हम यहाँ पर फंस चुके हैं? तभी वो सिगरेट पीने वाला बंदा बोलता है, बस एक रात में सब कुछ चेंज हो गया, पता नहीं कैसे ज़ॉम्बीज इस दुनिया पर आ गए, क्या इसी को डिस्ट्रक्शन कहते हैं? ये सब सुनकर उनका बॉस हँसते हुए बोलता है, आखिर तुम सब परेशान क्यों हो? देखो तुम इस दुनिया में जो चाहो वो कर सकते हो, कोई तुम्हें रोकने वाला नहीं है। तुम जिस लड़की को परेशान करना चाहते हो कर सकते हो, और ना ही यहाँ पर पुलिस है। ये सुनकर वो सिगरेट वाला बंदा बोलता है, हाँ ये तो है। तब उसका बॉस बोलता है, अभी फिलहाल में जो दुनिया है वहाँ पर सिर्फ ताकतवर लोग ही जीत सकते हैं और सिर्फ स्ट्रॉन्ग लोगों के ही कानून चलेंगे। फिर हम उसके पीछे एक आदमी को देखते हैं। फिर वो बॉस के पास आते हुए कहता है, ऐसा लग रहा है जैसे कि एक कयामत है, लेकिन ये तो हमारे लिए स्वर्ग है।
अब हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज होते हैं। फिर हम मिंग को देखते हैं जो कि ज़ॉम्बी से बचकर आगे जा रहा था। ये देखकर उसके पीछे वो लड़की सोचती है, आखिर ये स्कूल क्यों जा रहा है? क्या इसे कोई रास्ता पता है इन ज़ॉम्बी से बचने के लिए? फिर वो मिंग से बोलती है, thank you मेरी जान बचाने के लिए, लेकिन मुझे अभी भी तुम्हारा नाम नहीं पता। ये सुनकर मिंग हँसते हुए कहता है, क्या तुम मुझे thanks कह रही हो क्योंकि मैंने तुम्हारी लाइफ बचाई है? फिर वो उसके पास जाते हुए कहता है, तुम्हें नहीं लगता तुम्हें थोड़ा और सिंसियर होना चाहिए क्योंकि मैंने अपनी लाइफ को रिस्क पर डाला था तुम्हारी जान बचाने के लिए। ये सुनकर वो लड़की घबराते हुए कहती है, तुम क्या चाहते हो? तब मिंग एक क्रीपी से स्माइल में कहता है, मैं तुम्हें ज़ॉम्बीज का चारा बनाऊंगा। ये सुनकर वो लड़की शॉक्ड होती है और वो इमेजिन करने लगती है कैसे ज़ॉम्बीज मुझे मार देंगे और मिंग वहाँ से भाग जाएगा। तब मिंग थोड़ा सीरियस होते हुए कहता है, ये मत सोचना कि मैंने तुम्हें इसलिए बचाया है क्योंकि तुम बहुत ही प्रीसियस हो या फिर तुम बहुत ही प्रीटी हो, लेकिन इस क्राइसिस में फिलहाल में तुम बहुत ही बेकार हो, बल्कि तुमसे बढ़िया तो इंस्टेंट नूडल का पैकेट होता है। ये सुनकर वो लड़की डरते हुए कहती है, हाँ मुझे पता है। फिर वो अपना नाम बताती है, मेरा नाम लियांग चू है। तब मिंग बोलता है, मेरा नाम जोंग मिंग है। ये सुनकर वो लड़की थोड़ा खुश होते हुए कहती है, चलो इसने मुझे अपना नाम तो बताया। ये बहुत ही कड़वी बातें करता है लेकिन फिर भी ये थोड़ा अच्छा इंसान है। तभी हम देखते हैं कि स्कूल की बिल्डिंग से बहुत सारे बच्चे चिल्ला रहे होते हैं, प्लीज मुझे बचा लो। ये देखकर मिंग और लियांग दोनों शॉक्ड होते हैं। अब हम स्कूल का सीन देखते हैं जहाँ पर बच्चे और टीचर फंसे होते हैं और बहुत सारे ज़ॉम्बीज कुछ बच्चों को खा रहे होते हैं। ये देखकर मिंग सोचता है शायद इन्हें पता होगा आखिर वो की कहाँ पर गिरी हो। फिर वो वहाँ से भागते हुए लियांग को अपने आप को बचाने के लिए कहता है और फिर वो बड़ी तेजी से स्कूल के बिल्डिंग में चढ़ने लगता है और झट से उस क्लासरूम में पहुंच जाता है जहाँ पर वो ज़ॉम्बीज बच्चे को खा रहे थे और जाता ही ज़ॉम्बीज को एक मुंह पे लात मारता है जिससे वो ज़ॉम्बी दूर जाके गिरता है और फिर वो अपना चाकू निकाल लेता है और उसे एक ही स्लैश में खत्म कर देता है। ये देखकर सारे बच्चे टीचर के पास पहुंच जाते हैं और उनके पास रोने लगते हैं। तब वो टीचर मिंग को thanks कहती है उनके स्टूडेंट्स को बचाने के लिए। फिर मिंग खिड़की की तरफ आते हुए सोचता है, जैसा कि मैंने सोचा था इन सब ने उसकी की लैंडिंग को देखा होगा। तभी हम देखते हैं कि एक टीचर एक ज़ॉम्बी के पास जाते हुए कहती है, जाओ कियांग मर चुकी है। फिर वो अपने बच्चों के पास आते हुए कहती है, तुम रो मत, हम जल्दी से इस प्लेस को छोड़ देंगे। ये सुनकर वो बच्चे रोते हुए कहते हैं, ठीक है टीचर, मुझे यहाँ पर एक पल भी नहीं रहना। तब उनमें से एक बच्चा बोलता है, लेकिन हम इस जगह को कैसे छोड़ सकते हैं, बाहर तो हर जगह ज़ॉम्बी ही ज़ॉम्बी है। फिर वो टीचर मिंग के पास आते हुए कहती है, तुम बहुत ही स्ट्रांग हो, क्या तुम हमारी हेल्प करोगे यहाँ से एस्केप करने में? हमारे बहुत सारे स्टूडेंट पहले ही जा चुके हैं और मैं यहाँ पर दो लड़कियों के साथ फंसी हूँ। तब मिंग थोड़ा सीरियस होते हुए कहता है, मैं इस स्कूल में इसलिए आया था, अगर तुम मुझे बताओगे कि वो कहाँ पर है तो मैं तुम सबको प्रोटेक्ट करूंगा और तुम्हारी सेफ्टी का और तुम्हारी सेफ्टी का जिम्मा लूंगा। ये सुनकर वो तीनों शॉक्ड होते हैं। तब टीचर पूछती है, आखिर तुम क्या ढूंढ रहे हो? तब मिंग कहता है, क्या तुमने वो लैंडेड स्काई को देखा था जो एक टूटते तारे की तरह दिख रहा था? ये सुनकर वो सब नर्वस होते हुए कहते हैं, नहीं हमने नहीं देखा। तभी टीचर थोड़ा याद करते हुए कहती है, हाँ मैंने देखा था, बट मेरी एक कंडीशन है, तुम्हें हमारी लाइफ को बचाना पड़ेगा और यहाँ से हमें निकालना पड़ेगा, तभी मैं तुम्हें ऐसा बताऊंगी। टीचर की बात सुनकर मिंग को थोड़ा गुस्सा आता है और वो मनी मन सोचता है कंडीशंस। फिर वो उससे पूछता है, तुम्हारे पास क्या प्रूफ है कि तुमने उसको देखा था? तब वो टीचर कहती है, वो लाइट अपेयर हुई थी स्काई में, वो बिल्कुल एक मीटियोर की तरह दिख रहा था और वो स्कूल के आसपास ही लैंड हुआ है।
ये सुनकर मिंग मनी मन सोचता है, लगता है इसने सच में देखा है। तब मिंग उससे पूछता है अच्छा बताओ, वो कहाँ पर लैंड हुआ है? ये सुनकर वो टीचर कहती है, लेकिन तुम हमें यहीं पर छोड़ दोगे, अगर मैंने तुम्हें उसका लोकेशन बता दिया तो। तब मिंग उससे कहता है, अगर तुम यहाँ पर वेट करोगे तो तुम पक्का मारे जाओगे। लेकिन अगर तुम बताओगे कि वो मीटियोर कहाँ पर लैंड हुआ था, तब तुम्हारे पास एक चांस तो होगा जीने का। अब तुम ही बताओ, तुम्हें क्या चूज़ करना है? यहाँ पर मरना चाहते हो या फिर मेरे साथ सेफली बाहर निकलना चाहते हो? तब वो टीचर थोड़ा डरते हुए कहती है, अगर मैं तुम्हें बताऊँगी तो क्या हम सब बच जाएँगे? तब मिंग उससे कहता है, इस बिल्डिंग में पहले से ही बहुत सारे ज़ॉम्बीज है। मैं तुम में से एक टाइम में तीन को बचा तो नहीं सकता, अपने एबिलिटी के हिसाब से, लेकिन मैं अपने हिसाब से बस दो को बचा सकता हूँ। ये सुनकर वो बच्चे शॉक्ड होते हैं और बोलते हैं, बस दो को, क्या तुम इंसान भी हो? ये सुनकर मिंग कहता है, मजबूरी, इस दुनिया में मजबूरी नाम की कोई सी भी चीज़ नहीं बची, जो स्ट्रांग है वही बच सकता है और जो वीक है वो मरेगा। ये बोलकर वो अपने चाकू को निकालता है और उनसे बोलता है, बताओ, तुम में से किसको मेरे साथ जाना है? उसकी ये बातें सुनकर बच्चे थोड़े डर जाते हैं। तब मिंग उससे पूछता है, बताओ, इनमें से दो किसको लेके जाना है? तब टीचर दृढ़ निश्चय से बोलती है, तुम मेरे स्टूडेंट को लेकर जाओ। ये सुनकर मिंग कहता है, ठीक है, मैं इन्हें यहाँ से बहुत ही सेफली से निकाल दूँगा, लेकिन क्या अब तुम बताओगे वो लाइट कहाँ पर लैंड हुआ था? तब टीचर उसे कहती है, जब तुम बिल्डिंग से निकाल दोगे, तब मैं तुम्हें लोकेशन लिख कर फेंक दूँगी। ये सुनकर मिंग मनी मन सोचता है, ये टीचर मेरी उम्मीद से भी अच्छी है, आखिरकार ये एक टीचर जो है। तब मिंग वहाँ से जाते हुए कहता है, मुझे उम्मीद है तुम्हारा सेक्रीफाइस काम आएगा, चलो चलते हैं। फिर मिंग वहाँ के एक डोर पर कान लगाते हुए कहता है, बाहर तीन ज़ॉम्बीज खड़े हैं। और फिर वो टीचर से कहता है, जब हम जैसे ही बाहर जाएँगे तभी तुम गेट को लॉक कर लेना और उसे ब्लॉक कर देना और ना ही कोई साउंड क्रिएट करना। ये सुनकर वो टीचर कहती है, ठीक है, मैं समझ गई। फिर मिंग जैसे ही गेट को खोलता है, तभी एक ज़ॉम्बी अपना हाथ आगे करता है। ये देखकर मिंग उसे एक लात मारता है, जिससे वो ज़ॉम्बी दूर जाकर गिरता है और फिर मिंग उन ज़ॉम्बीज को अपने चाकू से मार देता है। फिर वो बच्चों को लेकर वहाँ से जाने लगता है। उनके जाने के बाद टीचर सोचती है, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, लेकिन फिर भी मुझे एक हीरो की तरह एक्ट करना होगा। आखिरकार मैं उनकी टीचर जो हूँ, ये मेरी ड्यूटी है कि मैं अपने बच्चों को बचाऊँ। देख रहे हो, इसे कहते हैं टीचर। भाई हमारा टीचर होता ना, वो तो सबसे पहले भागता, खासकर हमारा मैथ्स वाला। इधर मिंग बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा था और बच्चे उसके पीछे ही थे। फिर वो जैसे ही जीने पर आते हैं, जहाँ वो देखते कि वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज होते हैं। ये देखकर मिंग परेशान होते हुए कहता है, यहाँ तो बहुत सारे ज़ॉम्बीज है, मैं इन सबसे थक चुका हूँ, लेकिन फिर भी मुझे इन बच्चों को बचाना पड़ेगा। फिर मिंग वहाँ पर भागते हुए आगे बढ़ता है, लेकिन तभी उसे बहुत ही अजीब सा फील होता है। ये देखकर मिंग थोड़ा डर जाता है और वो मनी मन सोचता है, आखिर ये कैसी फीलिंग है। फिर वो चिल्लाते हुए कहता है, रुक जाओ, अभी के अभी पीछे जाओ। तब उनमें से एक स्टूडेंट कहती है, क्या हुआ, कुछ है क्या? तब मिंग कहता नहीं पता, लेकिन मुझे बहुत ही डेंजर फील हो रहा है। फिर वो लड़की थोड़ा आगे आते हुए कहती है, एक बार देखने दो मुझे, यहाँ पर तो कोई भी ज़ॉम्बी नहीं है, कहीं तुम्हें कुछ गलत फील तो नहीं हुआ? ये सुनकर मिंग मनी मन सोचता है, क्या मुझे ही गलत फील हुआ? तभी उसकी नज़र नीचे की सीढ़ियों पर पड़ती है। ये देखते हुए वो मनी मन सोचता है, शायद मुझे ही गलत फील हुआ और ये टाइम वेस्ट करने का नहीं है। फिर वो उन बच्चों से कहता है, ठीक है, आगे बढ़ते रहो।
अब हम देखते हैं कि एक परछाई उन्हें ही देख रही थी, जो कि ज़ॉम्बी तो नहीं लग रहा था, वो एक बिल्कुल मॉन्स्टर की तरह दिख रहा था। मिंग को जैसे ही फील होता है, वो अपने चाकू को निकालते हुए ऊपर देखता है, लेकिन वहाँ उसे कुछ भी नहीं दिखता। ये देखकर मिंग उन बच्चों को शांत रहने के लिए बोलता है और फिर वो ऊपर देखते हुए सोचता है, ऊपर तो कुछ भी नहीं है, लेकिन मेरे इंस्टीट्यूशन कभी गलत नहीं हो सकते, मुझे बहुत ही ध्यान से चलना होगा। फिर वो उन दोनों बच्चों को बोलता है, ठीक है, आगे बढ़ते रहो। अब हम उस मॉन्स्टर को देखते हैं जो कि आगे वाले सीढ़ी पे था और उनका इंतज़ार कर रहा था। इधर मिंग आगे बढ़ी रहा होता है, लेकिन तब भी उसे बहुत ही अजीब सा फील होता है। तभी हम देखते हैं कि वो मॉन्स्टर उनके पीछे आ जाता है और फिर वो उस लड़की के बालों को टच करता है। ये देखकर वो लड़की सोचती है, आखिर ये क्या है, मेरे बाल इतने गीले कैसे हो गए? और फिर वो जैसी पीछे मुड़ती है, तब वो देखती है कि वो मॉन्स्टर उसके ऊपर अटैक कर देता है और उसे खाने ही वाला होता है। तभी मिंग अपने चाकू को फेंकता है, जिससे उस मॉन्स्टर का मुँह कट जाता है। ये देखकर वो मॉन्स्टर थोड़ा शॉक्ड होता है और चिल्लाने लगता है। हम देख सकते हैं कि वो मॉन्स्टर बोल सकता है। फिर वो अपने हाथों को आगे करते हुए कहता है, मर जाओ। लेकिन मिंग उस अटैक को डॉच कर लेता है और फिर वो उस मॉन्स्टर को पंच मारता है, लेकिन इससे कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। ये देखकर मिंग थोड़ा परेशान होता है और वो मनी मन सोचता है, ये तो म्यूटेटेड कॉप मेटल आर्म है, लेकिन ये यहाँ पर क्या कर रहा है? तभी वो मॉन्स्टर मिंग के ऊपर अटैक करता है, जिसे मिंग बहुत ही मुश्किल से डॉच करता है और वो मनी मन सोचता है, आखिर ये इतना फास्ट कैसे है, ये तो बहुत ही कठिन है। फिर मिंग उछलते हुए अपने पैरों से उसके मुँह पर अटैक करता है, लेकिन इसे ज़ॉम्बी को कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता और फिर वो उसके पैरों को पकड़ लेता है और उसे उछाल कर दे मारता है। हम देखते हैं कि उस मॉन्स्टर ने इतनी तेज मारा था कि वहाँ का पूरा फ्लोर टूट गया था। इससे मिंग को थोड़ा डैमेज भी हुआ था। वो दर्द से खांसने लगता है। इधर हम देखते हैं कि वो लड़कियाँ बहुत ज़्यादा डर जाती है। तब उनमें से एक कहती है, मैं खड़ी भी नहीं हो पा रही, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? लेकिन वो लड़की उसकी हेल्प नहीं करती और वो आगे बढ़ने लगती है। ये देखकर वो लड़की बहुत दुखी होती है। तभी हम देखते हैं कि मिंग नीचे पड़ा होता है और फिर वो मॉन्स्टर अपने हाथों का मुट्ठी बनाकर उसे मारने ही वाला होता है। लेकिन तभी अचानक से मिंग खड़ा हो जाता है और वो अपने बैग से गन निकालता है और उस मॉन्स्टर को शूट कर देता है। फिर वो मनी मन सोचता है, बढ़िया हुआ, मैं इस गन को लेकर आ गया जो कि लकी स्पीड में निकला था। अब मिंग आगे बढ़ते हुए कहता है, मैं तो ऑलमोस्ट मर ही चुका था। फिर मिंग उस लड़की से कहता है, अगर तुम्हें नहीं मरना तो जल्दी से ऊपर चलो। ये सुनकर वो लड़की खड़े होकर आगे बढ़ने लगती है। तभी मिंग को लगता है कि उसके आसपास बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। ये सुनकर वो मनी मन सोचता है, शिट, उस गन के साउंड ने बहुत सारे ज़ॉम्बीज को आकर्षित कर लिया है। उस साउंड को सुनकर एक लड़की बोलती है, क्या हुआ? तब दूसरी बोलती है, क्या इस साउंड की वजह से बहुत सारे ज़ॉम्बीज आ रहे हैं? तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर कोई आता है, जिसे देखकर मिंग शॉक्ड होता है और कहता है, ये यहाँ पर क्या कर रही है? फिर हमें पता चलता है कि वो लियांग होती है। वो मिंग को देखकर रोते हुए कहती है, फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ लिया। और फिर वो मिंग को गले लगा लेती है। ये देखकर मिंग उससे पूछता है, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? वो दोनों लड़कियाँ उसे देखकर बोलते हैं, अच्छा तो ये ह्यूमन है। तब उनमें से एक लड़की बोलती है, आखिर ये है कौन और कहीं से ज़ॉम्बी ने तो काटा नहीं है? इधर लियांग मिंग से बोलती है, मैंने तुम्हारा बहुत ही टाइम से वेट किया, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा था, इसलिए मैं यहाँ पर तुम्हें ढूंढते हुए आ गई। तब लियांग बोलती है, अभी मैंने देखा था कि उस बिल्डिंग के बगल में एक लाइट चमक रही थी और उसके आसपास ज़ॉम्बीज भी बहुत सारे जा रहे थे और मुझे लगा था कि वो लाइट ज़ॉम्बी को अट्रैक्ट करती है, इसलिए मैंने अपनी जान को रिस्क में डालकर तुम्हें यहाँ बचाने आ गई। ये सुनकर मिंग कहता है, वेट, तुमने कहा तुमने लाइट देखा जो कि ज़ॉम्बी को अट्रैक्ट कर रहा है? तब लियांग बोलती है हाँ मैंने देखा, बहुत सारे ज़ॉम्बी उस साइड जा रहे थे और ये देखकर मैं बहुत ज्यादा डर गई थी, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ पर ढूँढने आ गई। तब मिंग वहाँ पर आगे बढ़ते हुए कहता है, तुम बहुत ही लकी हो कि तुम्हें कोई भी ज़ॉम्बी नहीं मिला। और फिर वो मनी मन सोचता है, सिर्फ एक ही टाइप की लाइट ज़ॉम्बी को अट्रैक्ट करती है, वो है लाइट ऑफ व्हील शाइनिंग। फिर वो सीढ़ियों से नीचे जाते हुए कहता है, चलो नीचे चलते हैं। तब वो उन दोनों लड़कियों को देखते हुए सोचती है, इसने दो बच्चों को बचाया है। अब हम देखते हैं कि उनमें से एक लड़की आगे बढ़ती रहती है। तब उनमें से छोटे बाल वाली लड़की कहती है, जाओ जाओ, मैं बहुत ज्यादा डर गई थी, लेकिन उसकी बात सुनकर वो कुछ भी नहीं बोलती। तब वो छोटे बाल वाली लड़की कहती है, तुम मुझे हेट नहीं करती है ना? तब वो लड़की थोड़ा निराश होते हुए कहती है, कोई बात नहीं, तुमने वो जानबूझ के नहीं किया था। अब हम उन सभी को बाहर देखते हैं, जहाँ मिंग खिड़की से उस टीचर को देखता है। ये देखकर वो बच्चे अपने टीचर का नाम पुकारने लगते हैं। इधर टीचर वो देखकर खुश होती है कि उनके स्टूडेंट सेफ है। अब हम देखते हैं कि उसने एक पर्ची पर उसकी का लोकेशन लिख दिया होता है, लेकिन वो फेंकने से पहले सोचती है, अगर मैं इसे बताऊंगी नहीं तो क्या ये मुझे बचाने आएगा? फिर वो मनी मन सोचती है, नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, पहले मुझे अपने स्टूडेंट्स को सेव करना चाहिए। ये सब सोचते हुए वो उस पर्ची को नीचे फेंक देती है। टीचर को देखकर लियांग थोड़ा शॉक्ड होती है और वो बोलती है, क्या अभी भी ऊपर एक है? तब मिंग उसे कहता है, हाँ, वो एक ग्रेट टीचर है। ये सुनकर लियांग कहती है, ग्रेट टीचर, तो तुमने उन्हें बचाया क्यों नहीं? तब मिंग कहता है, क्योंकि उसने मुझे धमकी दी थी, इसलिए मैं उसे एक लेसन सिखा रहा हूँ। ये सुनकर लियांग मनी मन सोचती है, आखिर ये बंदा है क्या, मुझे इसकी बातें कभी कभी समझ नहीं आती। इधर हम मिंग को देखते हैं जो उस पर्ची पर लोकेशन को देखते हुए खुश होता है और वो मनी मन सोचता है, बढ़िया, अब मैं उस डंजन की तक पहुँच सकता हूँ और मुझे आम इंसान नोटिस भी नहीं करेंगे। मेरे पास दो जगह है जहाँ पर मुझे एक्सप्लोर करना है, पहला है कंस्ट्रक्शन साइट और दूसरा साइनिंग आइटम जो कि लियांग ने कहा है। वहाँ पर हाई चांसेस है कि मुझे दूसरा व्हील मिल सकता है, लेकिन ये दोनों बच्चे अजनबी है, मैं इन पर ट्रस्ट नहीं कर सकता और मैं इन्हें अपने साथ नहीं ले जा सकता चाबी को ढूंढने के लिए। फिर वो लियांग से कहता है, लियांग मुझे बताओ तुमने वो साइनिंग प्लेस को कहाँ पर देखा था? ये सुनकर लियांग कहती है, लेकिन वहाँ तो बहुत सारे ज़ॉम्बीज है। तब मिंग कहता है, वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज है, मतलब वहाँ तो कुछ तो बढ़िया सामान है। ये सुनकर लियांग थोड़ा कंफ्यूज होती है। अब मिंग आगे बढ़ते हुए उन दोनों बच्चों को कहता है, हम दोनों कहीं जा रहे हैं, इसलिए हमें फॉलो करो। और फिर वो सब उस प्लेस पर पहुंच जाते हैं। तब लियांग उससे कहती है, अंदर मत जाओ, वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज है। ये सुनकर वो बच्चे चिल्लाने लगते हैं, क्या तुम पागल हो गए हो, यहाँ पर तो बहुत सारे ज़ॉम्बीज है, क्या तुम यहाँ पर मरने के लिए आए हो? तब उनमें से दूसरी कहती है, जो तुम्हें चाहिए था वो टीचर ने तुम्हें दे दिया, लेकिन फिर भी तुम हमें यहाँ पर लेकर आए हो ताकि तुम हमें चारे की तरह यूज कर सको, है ना? ये सुनकर मिंग कहता है, डरो मत और चिंता की कोई भी बात नहीं है, और तुम दोनों एक स्टूडेंट हो तो तुम्हें पता ही होगा ये एक एपोकलिप्स है और यहाँ पर हर जगह ज़ॉम्बीज ही होंगे, और हाँ मैं तुम्हें चारे के तौर पर यूज नहीं करूंगा, आखिर मैं इतना भी खराब नहीं हूँ। फिर वो अपने चाकू को निकालते हुए आगे बढ़ता है और बोलता है, बस तुम सब मेरा वेट करो, मैं बहुत ही जल्दी वापस आऊंगा। मिंग यहाँ फुल स्टाइल में आगे बढ़ता है। उसे ऐसे जाते हुए देखकर लियांग सोचती है, आखिर वो स्कूल के बिल्डिंग में जाना क्यों चाहता है, क्या वहाँ पर कोई इम्पोर्टेंट चीज है?
अब हम देखते हैं कि वो छोटे बाल वाली लड़की मन ही मन सोचती है, मैं तो डरी गई थी, मुझे लगा था वो हमें बेट की तरह यूज़ करेगा। फिर वो गुस्सा होते हुए सोचती है, क्या वो बंदा पागल है? क्या हुआ अगर उसके पास गन है? लेकिन वहाँ पर ज़ॉम्बीज बहुत सारे हैं, अगर सारे ज़ॉम्बीज उस पर एक साथ अटैक करेंगे तो उसकी बुलेट्स भी किसी काम की नहीं आएगी। फिर वो अपनी दोस्त का हाथ पकड़ते हुए कहती है, मेरे साथ चलो। ये सुनकर उसकी दोस्त पूछती है, क्यों? तब वो बताती है, तुम्हें नहीं लगता हमें कोई सेफ़ जगह ढूंढ कर छुपना चाहिए? ये सुनकर उसके दोस्त कहती है, छुपना चाहती हो, लेकिन क्या तुम्हें उनकी फ़िक्र नहीं है? तब वो छोटे बाल वाली लड़की कहती है, ये सब पहले ही ओवर हो चुका है और उनकी फ़िक्र कौन करता है? वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज है तो पक्का मिंग मर ही जाएगा। ये सुनकर उसकी दोस्त डरते हुए कहती है, लेकिन उसने हमारी जान बचाई थी। तब उसके दोस्त चिल्लाते हुए कहती है, तुम्हें क्या लगता है इतने सारे ज़ॉम्बीज उस पर अटैक करेंगे तो ज़िंदा बच जाएगा? तभी लियांग उससे पूछती है कि आखिर तुम दोनों क्या कर रही हो? तब वो छोटे बाल वाली लड़की कहती है, मुझे वॉशरूम जाना है, इसलिए मेरी दोस्त मेरे साथ जा रही है। ये सुनकर लियांग कुछ भी नहीं बोलती, क्योंकि उसे तो मिंग की चिंता हो रही थी। वो मनी मन सोचती है, क्या वो सेफ़ होगा? अब हम मिंग को देखते हैं जो कि बिल्डिंग में एंटर कर देता है, जहाँ हम देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी होते हैं। ये सब देखकर मिंग सोचता है, मैं तो बहुत ही लकी हूँ, यहाँ पर कोई भी म्यूटेटेड ज़ॉम्बी नहीं है, इसलिए मुझे इन नॉर्मल ज़ॉम्बीज को मारने में बहुत ही आसानी होगा। तभी मिंग के कंधों में दर्द होने लगता है। तब उसे पता चलता है कि उसके कंधे टूट चुके हैं। पिछले लाइफ में मेरे बोन्स बहुत बार टूटे थे और फिक्स होने के बाद भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अब हम देखते हैं कि वो सभी ज़ॉम्बीज मिंग पर हमला कर देते हैं। तब मिंग एक हाथ में चाकू और एक हाथ में गन निकाल कर रेडी हो जाता है उन ज़ॉम्बीज को मारने के लिए और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें लियांग को दिखाया जाता है जिसे गन शॉट की आवाज़ सुनाई देती है। ये सुनकर लियांग बहुत ज़्यादा परेशान होने लगती है। इधर हमें उन दोनों लड़कियों को भी दिखाया जाता है जिन्हें उस गन शॉट की आवाज़ सुनाई दी थी। ये सुनकर वो छोटे बाल वाली लड़की कहती है, उसने बुलेट को शूट कर दिया, चलो जल्दी से हमें निकलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज आने वाले हैं। उस आवाज़ को सुनकर तब उसकी दोस्त उससे पूछती है, लेकिन तुम कहाँ जाना चाहती हो? तब वो कहते हैं कि हम टीचर स्टाफ रूम जाएँगे। ज़ॉम्बीज हमेशा दिन में ही म्यूटेट होते हैं और टीचर के स्टाफ रूम में बहुत ही कम लोग होते हैं, इसलिए वो चीज़ सेफ़ रहेगा और पक्का वहाँ पर खाना भी होगा, तो हम खाना ढूंढ सकते हैं। ये सुनकर उसकी दोस्त कहते हैं, लेकिन उसका क्या होगा? तब वो उसका हाथ पकड़कर खींचते हुए कहती है, सबसे पहले अपने बारे में सोचो, ना कि दूसरों के बारे में। फिर हम देखते हैं कि उसकी दोस्त उसका हाथ छुड़ाते हुए वहाँ से भागने लगती है और वो लियांग के पास भागते हुए आकर कहती है, क्या हम इस प्लेस को छोड़ दे? यहाँ पर बहुत ज़्यादा खतरा है। इधर वो छोटी बाल वाली लड़की सोचती है, क्या ये पागल हो चुकी है? अगर मुझे पता होता तो मैं कोई ना कोई एक्सक्यूज ढूंढ कर वहाँ से भाग जाती। तब लियांग उससे कहती है, लेकिन मैं नहीं जाऊँगी। फिर लियांग कहती है, तुम्हें क्या लगता है मिंग को छोड़ने के बाद तुम कितने दिन ज़िंदा रह पाओगी? ये सुनकर वो लड़की कहती है, क्या? तब लियांग कहती है, मिंग बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और अभी सिचुएशन के हिसाब से उसको छोड़ना मतलब अपनी मौत को दावत देने के हिसाब है। तब वो लड़की कहती है, लेकिन वो अपने आप को भी बचा नहीं सकता और फिर भी तुम उसका वेट कर रही हो। तब लियांग उससे कहती है, आखिर तुम्हें कैसे पता कि वो अपने आप को बचा नहीं सकता? और यह सीन यहीं कट होता है। अब हमें बिल्डिंग के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी पड़े होते हैं जिनके हाथ पैर कटे होते हैं। फिर हम मिंग को देखते हैं जो कि खून से लथपथ था। तभी उसे व्हील दिखाई देता है। ये देखकर वो सोचता है मैं सही था, ज़ॉम्बीज इसके पीछे ही आ रहे थे। फिर वो कहता है ये एक नॉर्मल ट्रेड व्हील नहीं है,
बल्कि ये तो एक थ्री कलर व्हील है। और फिर वो बताता है कि इन थ्री कलर व्हील्स के अलावा भी दुनिया में बहुत सारे व्हील है, जैसे कि four colour wheel, five colour wheel, seven colour wheel, nine colour wheel और कुछ स्पेशल व्हील भी है। इन व्हील्स को जितना तुम घुमाओगे उतना ही तुम्हें स्किल मिलेगा, जैसे कि professional skill, warrior skill, assassin skill, ranger skill और साथ ही साथ इसमें बहुत सारे सपोर्ट स्किल भी है, जैसे कि डॉक्टर, एल्केमी, शेफ और बहुत सारे। और जब तुम प्रोफेशनल स्किल को ऑब्टेन कर लोगे तब तुम व्हील से बहुत सारे ग्रेटेस्ट सोर्स को भी ऑब्टेन कर पाओगे, जैसे कि प्रोफेशनल स्किल में तुम्हें असासिन स्किल भी मिल सकता है, साथ ही साथ बहुत सारे फाइटिंग टेक्निक्स भी। लेकिन ये कलर व्हील बहुत ही रेयर है और मैंने सोचा भी नहीं था कि यहाँ पर मुझे थ्री कलर व्हील मिल जाएगा। लेकिन इस टाइप के व्हील में रिस्क भी है, जैसा कि इस व्हील में ब्लैक कलर है और जब तुम्हारा व्हील ब्लैक कलर में आएगा तब ये बॉम्ब की तरह फट जाएगा। फिर वो व्हील को देखते हुए सोचता है, लेकिन इस व्हील में ब्लैक कलर में एक बैच बना हुआ है, मतलब ये फटेगा नहीं, बल्कि ये भी एक प्रोफेशनल स्किल है। और फिर वो अपने हाथों को देखते हुए सोचता है, क्या मेरे जैसा बंदा लकी हो सकता है? क्या मुँह ने मुझे सच में अपने एबिलिटीज को ट्रांसफ़र कर दिया था? अब हम बाहर उन लड़कियों को देखते हैं जहाँ वो पीले टी शर्ट वाली लड़की बोलती है, अंदर बहुत सारे ज़ॉम्बीज है और मिंग बाहर नहीं आ पाएगा, इसलिए जल्दी से हमें चलना चाहिए। तब लियांग उससे कहती है, मैं उसे ट्रस्ट करती हूँ, अगर तुम्हें यहाँ से भागना है तो तुम जा सकती हो, लेकिन मैं तुम्हें वार्निंग देना चाहती हूँ कि तुम्हें केयरफुल रहना पड़ेगा, नहीं तो तुम मारे जाओगे और ज़ॉम्बीज तुम्हें काट लेंगे। तभी वहाँ पर उसके दोस्त आते हुए कहती है, अच्छा आखिर हम ज़ॉम्बीज को अट्रैक्ट कैसे करेंगे? बल्कि मिंग ही उन ज़ॉम्बीज को अपने पास बुलाता है और बाहर तो ज़ॉम्बी बहुत ही कम है, तो ज़ॉम्बीज हमें मिल भी नहीं पाएँगे। फिर वो अपने दोस्त को खींचते हुए कहती है, चलो यहाँ से चलते हैं, अपना टाइम इसके साथ बात करने में वेस्ट मत करो। ये सुनकर लियांग को थोड़ा गुस्सा आता है। तब वो लड़की कहती है, उसकी तरह मत बनो, इसे लगता है कि मिंग एक बहुत ही पावरफुल बंदा है, लेकिन वो एक इडियट है, इसलिए ये भी मिंग की तरह मरना चाहती है। ये सुनकर लियांग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो उस लड़की को एक चाटा मारती है और फिर वो उसे गाली देते हुए कहती है, भूलना मत की उसी ने तुम्हें बचाया था और तुम उसके बारे में ऐसी बातें कैसे कर सकती हो। इधर वो लड़की भी गुस्सा हो जाती है और फिर वो भी लियांग को एक चाटा मारती है और उससे चिल्लाते हुए कहती है, तुम्हें क्या लगता है मिंग तुम्हें बचा सकता है? उसके बाद वो अपने दोस्त को वहाँ से लेकर चली जाती है। इधर हम उसी गैंग के बॉस को देखते हैं जो उन्हें दूरबीन से देख रहा था। ये देखकर वो हँसते हुए कहता है, ये कितना इंटरेस्टिंग है, वो लड़की अपने आप को ही चाटा मार रही है। फिर वो अपने साथियों से कहता है, तुम सब नीचे जाओ और उन लड़कियों को पकड़ लो। तब उसका साथी कहता है, बॉस ये आप क्या कह रहे हो, बाहर तो बहुत सारे ज़ॉम्बीज है। ये सुनकर उसका बॉस गुस्सा होता है, कहता है, पागल हो गया है, ज़ॉम्बीज तो बिल्डिंग में पहुंच चुके हैं, इसलिए बाहर एक भी ज़ॉम्बी नहीं है और तुम सब सेफ हो, इसलिए बाहर जाओ और उन लड़कियों को पकड़ कर ले आओ। अब हम उन्हीं दो लड़कियों को देखते हैं जहाँ वो दोनों आगे जा रही थी। तभी उसकी दोस्त उससे पूछती है, क्या ये ठीक रहेगा उन्हें वहीं पर छोड़कर अकेले जाने का आइडिया? ये सुनकर वो छोटे बाल वाली लड़की गुस्सा होते हुए कहती है, क्या तुम पागल हो गई हो, उनके बारे में बात करना बंद करो। वो दोनों आगे जा ही रहे होते हैं तभी उन्हें कुछ आवाज आती है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें लियांग को दिखाया जाता है जो बहुत ज्यादा गुस्से में थी और वो मनी मन सोचती है, अगर मिंग नहीं होता तो ये पक्का दोनों मर जाते।
और ये अपने आप को इतना ग्रेटफुल समझ रहे हैं। तभी लियांग के पीछे भी कोई आता है। ये देखकर वो पीछे मुड़ती है। तभी एक गुंडा आकर लियांग को पकड़ लेता है। ये देखकर लियांग चिल्लाते हुए कहती है, आखिर तुम कौन हो? इधर वो गुंडा लियांग को देखते हुए कहता है, तुम हो तो बहुत ही सुंदर, चलो तुम्हारे साथ खेलने में मज़ा आएगा। ये सुनकर लियांग उससे कहती है, आखिर तुम क्या करने की सोच रहे हो? तब वो गुंडा उसके पास आते हुए कहता है, तुम्हें क्या लगता है? ऑफ़ कोर्स हम तुम्हारे साथ एंजॉय करेंगे। तब लियांग कहती है, वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा, इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ। तब वो गुंडा कहता है, वो इंसान पहले ही बिल्डिंग में मर चुका होगा, तुम तो सच में बहुत ही बेवकूफ़ हो। ये सुनकर लियांग कहती है, क्या कहा तुमने? वो मर चुका है? इधर हम बिल्डिंग में देखते हैं जहाँ मिंग ज़ॉम्बी से लड़कर बहुत ज़्यादा थक चुका था और वो ज़ॉम्बी के सिर से क्रिस्टल निकालते हुए कहता है, यार इनके सिर से क्रिस्टल निकालने में बहुत ही टाइम लग रहा है, काश ये गेम की तरह होता, जैसे मैं इन ज़ॉम्बीज को मारता तो ये ऑटो कलेक्ट हो जाते। अब हम उन्हीं दो लड़कियों को देखते हैं जिनके पीछे एक ज़ॉम्बी भाग रहा था और वो उससे भाग रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं कि उस छोटे बाल वाली लड़की का पैर फिसल जाता है। ये देखकर उसके दोस्त उसे बचाने का ट्राई करती है, लेकिन तभी वो अपने दोस्त को पीछे धक्का देकर आगे बढ़ने लगती है। ये देखकर तो उसकी दोस्त बहुत ज़्यादा दुखी होती है। अब हम देखते हैं कि वो छोटे बाल वाली लड़की भागकर एक जगह छुपने आती है। तभी उसे दिखाई देता है कि लियांग को दो गुंडे पकड़ कर ले जा रहे हैं। ये देखकर वो पीछे हटने लगती है, लेकिन एक गुंडा उसे देख लेता है और उसे पकड़ने के लिए भागता है। तब लियांग उस गुंडे के हाथ पर दांत काटते हुए भागने का ट्राई करती है, लेकिन वो गुंडा उसे पकड़ लेता है। तब लियांग डरते हुए मिंग का नाम पुकारती है। ये सुनकर गुंडा बोलता है, मिंग ये कौन है? तभी वहाँ मिंग की एंट्री होती है जो उस गुंडे का हाथ काट देता है और फिर वो लियांग को बचा लेता है। लियांग उसे देखकर रोने लगती है और फिर वो उसे गले लगा लेती है। अब वो गुंडा उस चाकू को अपने हाथ से निकालता है और फिर वो मिंग को गाली देते हुए कहता है, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की? हमारा बॉस तुझे मार देगा। ये सुनकर मिंग आगे बढ़ते हुए उसके पेट में एक पंच मारता है, जिससे वो बंदा दूर गिरता है और फिर वो उसे एक लात में ही चित कर देता है। उस गुंडे को मारने के बाद मिंग लियांग से पूछता है, वो दोनों लड़कियां कहाँ पर है? तब लियांग निराश होते हुए कहती है, उस साइड। अब हम देखते हैं कि वो लड़की वहाँ पर बैठकर रो रही थी और फिर वो अपने दोस्त को सॉरी बोलती है। ये देखकर मिंग सोचता है, रास्ते में जो मैंने लाश देखी थी शायद वो उसी लड़की की है। फिर लियांग उससे बोलती है, ये दूसरी बार है जो मिंग ने हमें बचाया है, लेकिन तुमने मेरी बातों को सुना ही नहीं। ये सुनकर वो लड़की रोते हुए बोलती है, माफ कर दो, मैं गलत थी। फिर लियांग मिंग से बोलती है, अब तुम इन गुंडों का क्या करने वाले हो? तब मिंग उन्हें बांधते हुए कहता है, ज़ॉम्बीज इनका ख्याल रख लेंगे। फिर वो उन दोनों को कहता है, तुम दोनों मीडिया सेंटर जाओ, वहाँ पर एक भी ज़ॉम्बी नहीं है, क्योंकि मैंने वहाँ के सभी ज़ॉम्बीज को मार दिया है। ये सुनकर वो लड़की मनी मन सोचती है, तो ये सच में बहुत ही पावरफुल है, अगर मैं इसे फॉलो करूंगी तो मैं जी सकती हूँ। फिर मिंग वहाँ से जाते हुए कहता है, जाओ वहाँ पर और मेरा वेट करना। ये सुनकर वो दोनों शॉक्ड होते हैं कि आखिर वो किसे लेने जा रहा है। अब हमें टीचर को दिखाया जाता है जहाँ पर वो बहुत ज्यादा डर रही थी। तभी उसके दरवाजे को कोई बहुत जोर से खटखटाने लगता है। ये देखकर वो डर कर सोचने लगती है, आखिर ये है कौन? कहीं वो वही गुंडे तो नहीं है जिन्होंने मेरे सभी स्टूडेंट्स को मार दिया, और क्या अब मेरी बारी है? ये सोचकर वो एक कांच का टुकड़ा उठा लेती है और अपने आप को मारने का ट्राई करती है। मन ही मन खुश होती है कि आखिर उसके दो स्टूडेंट बच गए। और फिर जैसी वो अपना गला काटने वाली होती है, कोई तो उस दरवाजे को तोड़ देता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि मिंग होता है। फिर मिंग उससे पूछता है, क्या तुम ठीक हो? ये देखकर वो टीचर रोने लगती है और फिर दौड़कर उसे गले लगा लेती है। फिर वो मिंग से बोलती है, मुझे लगा था कि तुम वापस नहीं आओगे। ये देखकर मिंग थोड़ा शर्माने लगता है और बोलता है, क्या तुम मेरे से थोड़ा दूर हो सकती हो? तब वो उससे दूर होते हुए कहती है, मुझे तो लगा था कि मैं मर ही गई। फिर मिंग कहता है, कोई बात नहीं, चलो मैं आपको पहले बाहर निकालता हूँ। अब हम लियाम और उस लड़की को देखते हैं जो कि ज़ॉम्बी के सिर से क्रिस्टल को निकाल रहे थे। इधर लियाम उस क्रिस्टल को निकालते हुए सोचती है, आखिर ये है क्या और मिंग इसे कलेक्ट क्यों कर रहा है? इधर वो लड़की निकालते हुए सोचती है, ये कितना डिस्गस्टिंग है और वो मुझसे ऐसे काम क्यों करवा रहा है। तभी वहाँ पर मिंग और टीचर आते हैं। मिंग अपने स्टूडेंट को देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है। ये देखकर वो लड़की रोने लगती है और फिर वो अपने टीचर के गले लग जाती है। तब टीचर उससे अपने दूसरे स्टूडेंट के बारे में पूछती है। ये सुनकर वो लड़की रोने लगती है और बोलती है, मैंने बहुत ट्राई किया लेकिन मैं बचा नहीं पाई और ये मेरी ही गलती है कि जाओ मर गई। ये सुनकर टीचर उसके सिर को सहलाते हुए कहती है, कोई बात नहीं, पक्का तुम डर गई होगी। तभी वहाँ लियाम थोड़े गुस्से में आती है और वो कहती है कि अगर ये मिंग पर ट्रस्ट करते तो आज वो जिंदा रहती। फिर वो लड़की मिंग से कहती है, अगर तुम टीचर को बचाना चाहते थे तो तुमने पहले क्यों नहीं किया? उस टाइम तुम्हें हम तीनों को बचाना चाहिए था, तुम बहुत ही इवल हो। ये सुनकर लियाम को गुस्सा आता है और वो कहती है कि तुम सब कितने ग्रेटफुल लोग हो, पहली बात तो उसने तुम्हारी जान बचाई और तुम उसे बुरा बोल रहे हो। तब वो लड़की गुस्से में कहती है, ऐसा बिहेव मत करो कि तुम एक अच्छे इंसान हो, कि तुम एक अच्छे इंसान हो। और फिर उन दोनों में बहस होने लगती है। तभी वो लड़की कुछ ऐसा बोल देती है जिससे मिंग को गुस्सा आ जाता है। तब मिंग उस लड़की को एक चाटा मार देता है और उससे कहता है कि बोलने से पहले सोच लो, मैंने तुम्हारी जान बचाई, इसका मतलब नहीं कि तुम मुझसे बहस कर सकती हो। ये जगह ज़ॉम्बी से भरी हुई है, किसे क्या पता कि कहाँ पर ज़ॉम्बी आ जाए, और अगर मैं ऐसे ही लोगों को बचाते रहूंगा तो ये मेरे लिए रिस्की होता जाएगा। ये सुनकर वो लड़की कुछ भी नहीं बोलती। तभी वहाँ पर टीचर आती है जो अपने स्टूडेंट को शांत करवाते हुए कहती है, ली उसने हमें बचाया है और मैं इसके बहुत ही ग्रेटफुल हूँ और वही हमारे सेवियर है। ये देखकर लियाम सोचती है, चलो फाइनली इसकी टीचर तो अपने माहौल को समझती है। फिर वो मिंग से पूछती है, आखिर तुम इनके सिर से ये क्रिस्टल को कलेक्ट क्यों कर रहे हो? तब मिंग उससे कहता है, मुझे फॉलो करो, मैं तुम्हें रास्ते में बता दूंगा। अब वो सब उसी व्हील के पास जाते हैं। फिर वो कहता है कि जैसा मैंने एक्सप्लेन किया था, ये एक थ्री कलर व्हील है और तुम सब ने जितने भी क्रिस्टल को इकट्ठा किया है वो मुझे दो। उस व्हील को देखकर लियाम सोचती है, ये कितना मैजिकल है, अच्छा तो वो क्रिस्टल इस काम आएंगे। तब मिंग उस क्रिस्टल को लेकर कहता है, तुम्हें पता चल जाएगा। और फिर वो सभी क्रिस्टल को उस व्हील के अंदर डाल देता है और वो मनी मन सोचता है, ये थ्री कलर व्हील बहुत ही डिफरेंट है और इसमें क्रिस्टल की लिमिट नहीं होती।
इसमें हमें जब तक क्रिस्टल को डालना पड़ेगा, जब तक कि इसकी लिमिट पूरी नहीं हो जाती। फिर वो क्रिस्टल को डालने के बाद मन ही मन सोचता है, शायद 26 क्रिस्टल काफ़ी होंगे। इससे मैं एक स्पिन तो कर ही सकता हूँ। और फिर क्रिस्टल को डालते ही वो व्हील स्पिन होने लगता है। ये देखकर मिंग थोड़ा खुश होता है और फिर वो मनी मन सोचता है, चलो, ये व्हील चल गया, अब मुझे और ज़्यादा क्रिस्टल को इकट्ठा नहीं करना पड़ेगा। फिर वो बोलता है, लाल वाले पे रुक जा। और फिर वो एक पेपर को ओपन करते हुए सोचता है, चलो देखते हैं, लाल वाले पे क्या है, हाई कॉम्बैट पावर प्रोफेशन। और उसका लाल निकलता है, जिसमें उसे ग्लोरी आर्टिजन मिलता है। ये देखकर तो मिंग का मुँह बन जाता है और वो सोचता है, ग्लोरी ट्रेनिंग, ये कितना बेकार है। दरअसल उसे सपोर्टिव ट्रेनिंग मिली थी, जो कि बहुत ही कम लेवल का होता है। ये देखकर मिंग मनी मन सोचता है, आखिर मुझे सपोर्टिव ट्रेनिंग क्यों मिला? फिर वो अपने सिर पर हाथ रखते हुए कहता है, इससे पता चलता है कि मेरा लक बहुत ही खराब है। तभी वो लड़की उससे पूछती है, आखिर तुम्हें इस व्हील से क्या मिला? चलो हमें भी बताओ। और फिर वो मनी मन सोचती है, छह, मैंने अपने इतने स्ट्रेंथ को यूज़ किया है उस क्रिस्टल को निकालने के लिए, और उन सभी क्रिस्टल को इसने यूज़ कर लिया। तब मिंग उस लेटर को देते हुए कहता है, ये लो खुद देख लो। और फिर वो मनी मन सोचता है, फोर टाइप ऑफ़ कलर, और ये बैच बहुत ही डिफरेंट है। इधर वो लड़कियाँ उस पेपर को देखते हुए सोचते हैं, आखिर ये है क्या? ये तो एक गेम की तरह लग रहा है। तब टीचर उसे पढ़ती है और उसे पता चलता है कि रैंक स्पेशलिटी इस व्हील से मिल सकता है। तभी मिंग को रियलाइज़ होता है कि प्रोफेशन आर्टिसन में क्राफ्ट टेक्निक होता है और साथ ही साथ उसमें मैजिक भी होता है, जो कि टोटल फाइव टाइप्स के होते हैं। ये सोचकर वो थोड़ा शॉक्ड होता है और फिर वो उस पेपर को मांगते हुए कहता है, देखने दो एक बार। फिर उसे देखने के बाद उसे लगता है, अच्छा अब मैं समझ गया। तभी सोचूं मैं इस बैच में फाइव कलर क्यों है? ये पांच कलर अलग अलग एबिलिटी को दिखाती है। क्या ये मेरा लक था वापिस से रिबॉर्न होने के बाद? और फिर वो खुश होते हुए कहता है, चलो बहुत बढ़िया, हमारे आसपास अब बहुत ही कम ज़ॉम्बी बचे हैं और तुम्हें उन सभी के सिर से क्रिस्टल को इकट्ठा करना है ताकि हम उस क्रिस्टल की हेल्प से यहाँ के अवार्ड को एक्सचेंज कर सके। ये सुनकर लियांग खुश होते हुए कहती है, ठीक है। इधर हम देखते हैं कि वही बॉस उन्हें अभी भी दूरबीन से देख रहा था। ये देख कर वो बोलता है, ये तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, एक ही बंदे ने इतने सारे ज़ॉम्बीज को हरा दिया, लेकिन वो मीडिया सेंटर पे कर क्या रहे हैं? क्या वो ज़ॉम्बीज को मार रहे हैं और उनकी लाश को साफ कर रहे हैं? नहीं रुको, ये तो, ये देखकर वो थोड़ा कंफ्यूज होता है। तभी उसका साथी उससे पूछता है, ब्रदर आपने क्या देखा, क्या कुछ वियर्ड है? तब वो बंदा अपने साथियों को कहता है, जल्दी सबके सब इकट्ठे हो जाओ, हमें अभी काम पे लगना है। ये सुनकर वो टकला कहता है, ब्रदर क्या हुआ? तब वो थोड़ा एविल स्माइल में हंसते हुए कहता है, मुझे उनका सीक्रेट पता चल गया।